हेलो बच्चा लोग, तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Purification और characterization ऑफ organic compound, ठीक है। इसे हम पीओसी भी बोलते हैं, प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी बोलते हैं, ठीक है। इसे हम प्रैक्टिकल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री भी बोलते हैं, ठीक। तो देखो यहां पर हमारे पास क्या-क्या चीजें हमें पढ़नी है। यहां पर हमें तीन चीजें पढ़नी है, ठीक है। पहला तो है Purification, दूसरा क्वांटिटेटिव एनालिसिस और तीसरा क्वालिटेटिव एनालिसिस, ठीक है। ये तीन चीजें हमें इस चैप्टर में पढ़नी है, ठीक। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं Purification ऑफ organic compound, ठीक है। तो देखो Purification ऑफ organic compound, इसके लिए हमारे पास कुछ टेक्निक्स हैं, स्पेशल टेक्निक जो हमारे सिलेबस में है, ठीक है। तो देखो भाई कौन कौन सी टेक्निक है। पहली है क्रोमेटोग्राफी, वन बाय वन करके डिस्कस भी करेंगे। दूसरी क्रिस्टलाइजेशन, डिस्टिलेशन, सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन, जिसको हम डिफरेंशियल एक्सट्रैक्शन भी बोलते हैं। चौथी सब्लिमे, ओ सॉरी, पांचवी सब्लिमेशन, ठीक है। अब आप एक चीज ध्यान रखना कि जो हमारे प्योर ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं उनका एक फिक्स्ड मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान रखना, ठीक है, ये चीज आप ध्यान रखना, ठीक, आगे काम आएगा अपने। एक सेकंड, एक सेकंड, ठीक है। तो चलो मुन्ना लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक। देखो सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं क्रोमेटोग्राफी की, ठीक। क्रोमेटोग्राफी, तो क्रोमेटोग्राफी पहले आप समझना, नाम से क्या पता चलता है, नाम से, ठीक है। देखो क्रोमा, क्रोमा मतलब क्या होता है, कलर, ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है कलर, ठीक है। तो समझो, तो कलर सेपरेशन टेक्निक ही क्या होती है, क्रोमेटोग्राफी, ठीक। जैसे आप लोगों ने लोअर क्लासेस में पढ़ा होगा कि जो ऑरेंज कलर होता है, ऑरेंज, ये दो कलर से मिलकर बना होता है। कौन कौन से, एक सेकंड, कौन कौन सा, एक होता है रेड और दूसरा होता है, एक होता है रेड और दूसरा होता है येलो, ठीक है। तो अगर आपको ऑरेंज कलर की डाई को रेड और येलो कलर की डाई में सेपरेट करना है तो आपके पास टेक्निक कौन सी होगी, क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। तो क्रोमेटोग्राफी इज बेसिकली एक कलर सेपरेशन टेक्निक, ठीक है। तो क्रोमेटोग्राफी क्या है, देखो नोट्स भी साथ साथ बनाते चलना, ठीक है। ये क्या है, colour separation technique, colour separation technique, ठीक है, पूरा अच्छे से बढ़िया से नोट्स बनाते चलना, ए टू जेड सारी चीजें बताने वाला हूं, ठीक है ना। सारा आपका जेई एडवांस तक का सारा का सारा यहां पर नोट्स बनेगा अच्छे से, ठीक। तो चलो, क्रोमेटोग्राफी क्या है, कलर सेपरेशन टेक्निक हमने समझ लिया, ठीक है। अब क्रोमेटोग्राफी को और डिस्कस करने से पहले मैं आपसे एक, एक फेनोमेना डिस्कस करने वाला हूं जिसका नाम है एड्सॉर्प्शन। जो बच्चे ट्वेल्थ पढ़ चुके हैं, ड्रॉपर बैच में हैं, वो एड्सॉर्प्शन जानते होंगे क्या है, लेकिन जो बच्चे इलेवेंथ में हैं वो नहीं जानते होंगे, ठीक है। तो उन्हें मैं बता देता हूं क्योंकि क्रोमेटोग्राफी उसी के ऊपर बेस्ड है, ठीक है। चलो समझते हैं एड्सॉर्प्शन क्या है, ठीक है, समझना। एड्सॉर्प्शन, एड्सॉर्प्शन देखो, एड्सॉर्प्शन देखो होता क्या है भाई, आप लोगों ने टीवी पे ऐड देखा होगा, फेयर एंड लवली है ना, फेयर एंड लवली का ऐड है ना, उसमें क्या होता है, एक वो थोड़ा मतलब डार्क कॉम्प्लेक्शन की कोई लड़की या लड़का आता है, ठीक है भाई, डार्क कॉम्प्लेक्शन होने की वजह से दिखाते हैं उनकी लाइफ में भयंकर प्रॉब्लम है, ठीक है, ये प्रॉब्लम है, शादी नहीं हो रही, कोई दोस्ती नहीं कर रहा, कोई बात नहीं कर रहा, कोई लाइन नहीं देता, ठीक है, ऐसे भयंकर दिक्कत हो रही है, ठीक है। वो लोग क्या करते हैं, चार हफ्ते फेयर एंड लवली लगा लेते हैं, ठीक है, अपनी ये, अ, स्किन पर पोत लेते हैं, घिस लेते हैं, और फिर चार हफ्ते बाद एकदम कैटरीना कैफ है ना, और ये, अ, ऋतिक रोशन टाइप बन जाते हैं, ठीक है, और फिर बस लाइफ तो उनकी सेट हो जाती है, है ना, यही दिखाते हैं, ठीक। तो देखो होता क्या है, अगर आप कोई क्रीम पाउडर है ना सच टाइप का, मैं उसके वो उस पर नहीं जा रहा हूँ करते हैं कि नहीं करते हैं, ठीक है, अगर आप ऐसे कोई कॉस्मेटिक अपने स्किन पर पोत लेते हो तो होता क्या है, क्या वो कॉस्मेटिक आपकी स्किन के अंदर चले जाते हैं क्या, आपके ब्लड में चले जाते हैं क्या? नहीं ना, वो तो आपके स्किन पर ही रहेंगे ना, आपके स्किन पर ही वो रह जाते हैं, ठीक है। यानी ये जो कॉस्मेटिक है ये आपके स्किन के सरफेस पर रहते हैं, ठीक। तो इस प्रोसेस को बोलते हैं एड्सॉर्प्शन, ठीक है, एड्सॉर्प्शन। तो एड्सॉर्प्शन बेसिकली है क्या, एक सरफेस फेनोमेना है, ठीक है, सरफेस फेनोमेना है, सरफेस फेनोमेना। उतनी चीजें बताऊंगा एड्सॉर्प्शन में जो यहां पर काम की हैं, बाकी एड्सॉर्प्शन को आप डिटेल में ट्वेल्थ में सरफेस केमिस्ट्री में पढ़ोगे, ठीक है। अच्छा और समझो, अब जैसे अगर मान लो आपने कोई भी चीज खाई, ठीक है, गाजर खाया, मूली खाया, कद्दू खाया, कुछ भी खाया, ठीक, अब वो आपके पेट में क्या होगा, डाइजेस्ट होगा, है ना, डाइजेस्ट ही होगा, है ना। डाइजेशन होने के बाद वहां जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो न्यूट्रिएंट्स आपके बॉडी में एब्जॉर्ब होते हैं, ठीक है, एब्जॉर्ब नहीं, आपकी बॉडी में क्या हुए, एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब, ठीक है। एब्जॉर्ब कहां होता है, एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब सरफेस पर होता है, लेकिन न्यूट्रिएंट्स आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब होते हैं, ठीक है। तो जो आपके पास एब्जॉर्प्शन है, जो आप पहले पढ़ चुके हो, तो ये क्या होता है बेसिकली, इसको यहाँ पर हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ये होता है बल्क फेनोमेना, ठीक है। ये क्या होता है? बल्क फेनोमेना, क्योंकि इसमें सब्सटेंस बॉडी के अंदर चला जाता है, ठीक है, बल्क फेनोमेना। और जहाँ पर सिर्फ सब्सटेंस या मॉलिक्यूल सरफेस पर रहता है उसे हम बोलते हैं एड्सॉर्प्शन, ठीक है। तो एब्जॉर्प्शन आप पहले पढ़ चुके होंगे, ठीक है, इसको हम यहाँ डिस्कस नहीं करने वाले हैं, ठीक है। आप समझते होंगे एब्जॉर्प्शन क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग एड्सॉर्प्शन की चर्चा करने वाले हैं, एड्सॉर्प्शन, ठीक है। तो देखो एड्सॉर्प्शन में दो पार्ट्स होते हैं, चलो डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास दो पार्ट्स होते हैं, ठीक है। एक होता है हमारे पास, एक सेकेंड रुको, थोड़ा अच्छे से बना देता हूं ये, हाँ समझो, एक होता है हमारे पास एड्सॉर्बेट, ठीक है, एडजॉर्बेट, एड्सॉर्बेट, और दूसरा होता है एडजॉर्बेंट, ठीक है, एड्सॉर्बेट और एड्सॉर्बेंट, ठीक है। देखो इनका नाम थोड़ा सिमिलर है इसलिए कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है ना, कंफ्यूज नहीं होना। यहां पर दोनों में फर्क होता है, क्या फर्क अभी बताता हूं, ठीक है, समझो यहां पर ये पिंक, हाँ देखो एड्सॉर्बेंट क्या है, जैसे आपने कोई कॉस्मेटिक उठाई है ना, मुल्तानी मिट्टी है ना, अब नेचुरल है वो तो अच्छा ही होता है, ठीक है, दही उठा लिया, क्रीम उठा लिया, कुछ भी उठा लिया, ठीक, और आपने उसे अपनी स्किन पर लगा लिया है ना, आपने स्किन पर उसे अच्छे से रगड़ रगड़ कर पोत लिया, लगा लिया आपने, ठीक है। तो आपने लगाया क्या, आपने लगाया है कॉस्मेटिक, ठीक है, नेचुरल हो या फिर आर्टिफिशियल हो उससे नहीं मतलब है, आपने लगाया क्या, कॉस्मेटिक। तो जो चीज आपने लगाई है उसको बोलते हैं एड्सॉर्बेट, ठीक है, और जिस सरफेस के ऊपर आप लगा रहे हैं उसको बोलते हैं एड्सॉर्बेंट, ठीक है। तो एड्सॉर्बेट क्या होता है, एड्सॉर्बेट जिसका एड्सॉर्प्शन होगा, जिसका एड्सॉर्प्शन होगा उसे हम क्या बोलेंगे, एड्सॉर्बेट, ठीक है। तो एड्सॉर्बेंट क्या है, जिसके ऊपर, जिसके ऊपर एड्सॉर्प्शन होगा, ठीक है। तो जिसके ऊपर, जिसके ऊपर मतलब ये क्या है हमारे पास, वो सरफेस है, ठीक है, जिसके ऊपर एड्सॉर्प्शन होगा, ठीक है।
तो इतनी चीजें आप समझ गए होंगे, एड्सॉर्बेट क्या है, एड्सॉर्बेंट क्या है और एड्सॉर्प्शन क्या है, ठीक है। एड्सॉर्प्शन के दो पार्ट्स होते हैं, एड्सॉर्बेट और एड्सॉर्बेंट। जिसके ऊपर, जिस सरफेस के ऊपर एड्सॉर्प्शन होता है उसको बोलते हैं एड्सॉर्बेंट, और जिसका, जिस सब्सटेंस का एड्सॉर्प्शन होता है सरफेस के ऊपर उसे हम बोलते हैं एड्सॉर्बेट, ठीक है। इतनी बातें समझ गए होंगे, ठीक है। पूरा इसी का खेल है क्रोमेटोग्राफी में, ठीक है, एड्सॉर्प्शन का ही है, ठीक है। चलो आगे बताते हैं, ठीक है, समझना। अब हम बात करते हैं वापस से क्रोमेटोग्राफी की, ठीक है। तो देखो क्रोमेटोग्राफी जैसा मैंने आपको बता दिया कलर सेपरेशन टेक्निक है, ठीक है। तो देखो बाकी हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी हम लोग इसकी नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। कहाँ पर यूज हुआ, कहाँ पे स्टार्टिंग हुई, ये सब हम नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब समझो यहाँ पर हमारे पास, यहाँ पर हमारे पास, ठीक है, बेसिकली तीन चीजें होती हैं, एक सेकेंड, बेसिकली तीन चीजें होती हैं क्रोमेटोग्राफी में, ठीक है। क्रोमेटोग्राफी में तीन चीजें होती हैं, डिस्कस कर लेते हैं वो क्या चीजें हैं। देखो आप मेरे साथ साथ नोट्स बनाते चलो, चाहे तो पॉज करके भी बना सकते हो, बाकी जो एनसीईआरटी की लाइन है वो मैं आपको दिखा दूँगा, एक बार पढ़कर बता दूँगा, ठीक है। आप चाहे तो उसे भी नोट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एनसीईआरटी की लाइन क्या जल्दी समझ नहीं आती है, ठीक है। पढ़ते रहो पढ़ते रहो, सब एकदम बाउंसर हो जाती है, ठीक है। तो इसीलिए चाहे तो मेरे, मेरे साथ साथ नोट्स बनाते चलो, ठीक। देखो यहाँ पर क्रोमेटोग्राफी, क्रोमेटोग्राफी में हमारे पास होती क्या क्या है, हमारे पास इसमें तीन चीजें होती है, ठीक है। पहली होती है हमारे पास stationary phase, stationary, stationary phase. देखो स्टेशनरी फेज ये कोई सॉलिड या लिक्विड हो सकता है। क्या हो सकता है ये? कोई सॉलिड या लिक्विड, ठीक है। ये कोई सॉलिड या लिक्विड होता है जिसके ऊपर, जिसके ऊपर एड्सॉर्प्शन होगा, ठीक है, जिसके ऊपर एड्सॉर्प्शन होगा, ठीक, जिसके ऊपर, एक मिनट लिख देता हूं, जिसके ऊपर एड्सॉर्प्शन होगा, ठीक है, ठीक। अच्छा, नाम से ही पता चल रहा है स्टेशनरी मतलब रुका हुआ है। स्टेशनरी मतलब नोटबुक, कॉपी, पेन ये सब नहीं, स्टेशनरी मतलब रुका हुआ, ठीक है। और ये क्या होता है? रुका हुआ, इसीलिए इसका नाम होता है स्टेशनरी फेज। स्टेशनरी फेज कोई सॉलिड या लिक्विड होता है, ठीक है, इसके ऊपर एड्सॉर्प्शन होता है, ठीक है। किसका अभी आगे देखते हैं, ठीक है। और अभी मैं आप लोग को रियल लाइफ का भी एक एग्जांपल दूँगा, ठीक है, समझना। अगला है हमारे पास वो मिक्सचर जिसके कंपोनेंट्स को आपको सेपरेट करना है, ठीक है, वो क-, वो मिक्सचर जिसके कंपोनेंट्स को आपको सेपरेट करना है, ठीक है। तो मिक्सचर जिसके कंपोनेंट्स या कंस्टिट्यूएंट्स को आपको सेपरेट करना है, जिसके कंपोनेंट्स को सेपरेट करना है, ठीक है, करना है, ठीक। तीसरा होता है मोबाइल फेज। मोबाइल जिसमें आप देख रहे हो, नहीं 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 वो नहीं, ठीक है, मोबाइल फोन में तो आप में से कई लोग देख रहे होंगे, ठीक है, ये सारा, लेकिन एक्चुअल में यहाँ जो मोबाइल होता है इसका मतलब होता है मूविंग, मूविंग, ठीक है। तो मोबाइल फेज, ठीक है, ये जनरली होता क्या है समझो, यहाँ पर ये कोई सॉल्वेंट होता है या कोई मिक्सचर ऑफ सॉल्वेंट होता है, ठीक है। मोबाइल फेज क्या होता है, सॉल्वेंट होता है या मिक्सचर ऑफ सॉल्वेंट होता है, ठीक है। इट इज सॉल्वेंट या mixture of solvent, mixture of solvent, ठीक है। देखो यहां मिक्सचर ऑफ सॉल्वेंट भी हो सकता है, इसीलिए यहां पर एक और वर्ड का यूज किया जाता है एलुएंट, ठीक है, एलुएंट, ठीक है। तो चाहे सॉल्वेंट बोलो या एलुएंट बोलो, एक ही बात है यहां पर, ठीक है। अच्छा, अब जैसे सॉल्वेंट में आप एक टर्म पढ़े थे सॉल्वेशन, अगर वाटर होता है सॉल्वेंट तो हम क्या बोलते हैं, हाइड्रेशन। तो वैसे ही अगर आप सॉल्वेंट की जगह एलुएंट वर्ड का यूज कर रहे हो तो आप यहां पर एल्यूएशन पढ़ोगे, ठीक है। सॉल्वेशन की जगह आप क्या बोलोगे, सॉल्वेशन जब आपको यूज करना होगा तो उसकी जगह आप क्या बोलोगे, एल्यूएशन। सॉल्वेटेड अगर बोलना रहेगा तो आप, अगर आप एलुएंट वर्ड यूज कर रहे हो तो आप क्या बोलोगे, एल्यूएटेड, ठीक है। घबराना नहीं भाई, सिंपल सा लैंग्वेज ही है। अगर आप सॉल्वेंट की जगह एलुएंट वर्ड यूज कर रहे हो तो सॉल्वेशन की जगह आपको क्या बोलना है, एल्यूएशन। सॉल्वेटेड की जगह आपको क्या बोलना है, एल्यूएटेड, ठीक है। इतनी चीजें आप ध्यान रखो, कंफ्यूज नहीं होगे। क्वेश्चन की लैंग्वेज में कई बार ऐसे ही कंफ्यूज करता है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होगे जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, ठीक है, समझो, इतनी चीजें समझ गए होगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो अब देखो टेक्निक जो हम यूज करते हैं, जो टेक्निक हम यूज करते हैं क्रोमेटोग्राफी में, उसके बेसिस पर क्रोमेटोग्राफी दो टाइप की होती है, ठीक है। समझो यहां पर एक तो होती है एड्सॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी, दूसरी होती है पार्टीशन क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। इनको वन बाय वन करके पढ़ते हैं, ठीक है। तो एड्सॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी, ठीक है, समझना, ये भी दो टाइप का होता है, ठीक है। चलो एक तो देख लो कॉलम क्रोमेटोग्राफी, कॉलम क्रोमेटोग्राफी, और दूसरा होता है थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी, जिसको शॉर्ट में हम टीएलसी बोलते हैं। कॉलम क्रोमेटोग्राफी और थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। बताता हूं अभी वन बाय वन करके बताता हूं, ठीक है। पार्टीशन क्रोमेटोग्राफी में हम एक स्पेशल टाइप का पेपर यूज करते हैं, सेल्यूलोज पेपर, ठीक है, बताता हूं अभी, ठीक है। इसलिए हम इसे पेपर क्रोमेटोग्राफी भी कहते हैं, ठीक है। Paper chromatography one by one करके सबको देखते हैं, सबको निपटाते हैं, लाइन से निपटाएंगे, ठीक है। तो चलो भाई पहले देखते हैं कॉलम क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। समझना, पहले मैं आपको फिगर दिखा देता हूं, ठीक है, फिगर दिखा देता हूं। देखो कॉलम क्रोमेटोग्राफी एनसीईआरटी में गिवन है ये फिगर, काफी अच्छा फिगर है ये, ठीक है। समझना यहाँ पर होता क्या है अपने पास। देखो आपके पास एक ग्लास ट्यूब होती है, ग्लास ट्यूब, ठीक है। आपने क्या किया, ग्लास ट्यूब को यहां नीचे से बंद कर दिया, ग्लास वुल लगा दिया, ठीक है। यहां से आपने स्टॉप कॉक से इसको बंद कर दिया। भाई नीचे होल है, लीक हो जाएगा ना, तो इसको आप बंद कर दो ना नीचे से, कर दिया। अब इसमें क्या पहले भरा जाता है, इसमें सिलिका जेल, सिलिका जेल या एल्यूमिना, ठीक है। जनरली सिलिका जेल यूज किया जाता है, ठीक है। तो सिलिका जेल या एल्यूमिना उसे हम यूज करते हैं, पहले उसको भरते हैं, ठीक है। तो वो किसका काम करता है, दैट एक्ट्स एज एड्सॉर्बेंट, ठीक है। वही आपका क्या है, स्टेशनरी फेज है, ठीक है। तो स्टेशनरी फेज यहां पर क्या रहता है, सिलिका जेल या alumina, mostly silica gel use करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हम उस मिक्सचर को भरते हैं, ठीक है। मिक्सचर को हमने भर दिया, ठीक। Mixture, let us suppose NCERT में जो गिवन है, हम ये मान रहे हैं कि मिक्सचर तीन चीजों का बना है, ए, बी और सी। ये इसमें तीन कंपोनेंट हैं, ए, बी और सी, जिनको हमें सेपरेट करना है, ठीक है। अब इसके ऊपर हमने क्या भर दिया, वो सॉल्वेंट, एलुएंट हमने वो भर दिया, ठीक है। एक एप्रोप्रिएट एलुएंट हमने उसके ऊपर डाल दिया, ठीक है। अब देखो ये काम कैसे करता है, समझना काम कैसे करता है, ठीक है। इसको समझाने के लिए मैं आपको एक डे टू डे लाइफ का एग्जांपल देता हूं, समझो। जैसे भाई वही वही टीवी में ऐड वगैरह देखते होगे, डस्ट पॉल्यूशन है ना, स्किन में मैल जम जाता है, ठीक है, होता है जो कि सही बात है, ठीक है। तो अब क्या हुआ, हम सबसे पहले क्या, स्किन में मैल जम गया, ठीक है। तो हमें अगर धोना है, ठीक है, इस मैल को साफ करना है, तो हम क्या करते हैं, समझो। अगर हमने सिर्फ पानी से धोया तो कुछ जो डस्ट पार्टिकल रहते हैं पानी के साथ फ्लो करके नीचे आते हैं, ठीक है। तो आपकी स्किन क्या है, एड्सॉर्बेंट, जहां पर ये डस्ट पार्टिकल जमा हुआ है, ठीक है। और जो ये डस्ट पार्टिकल हैं, let us suppose dust particle A, B और सी, ये तीन डस्ट पार्टिकल हैं, ठीक है।
आपने क्या किया, इन डस्ट पार्टिकल को साफ करने के लिए आप क्या करोगे, एक मोबाइल फेस का यूज करोगे, जो कि क्या है, पानी। आपने पानी से चेहरा धोया, ठीक है। तो जब आप चेहरा धोगे तो पानी क्या करेगा, कुछ डस्ट पार्टिकल को अपने साथ बहाकर नीचे ले आएगा, ठीक है, कुछ डस्ट पार्टिकल को बहाकर नीचे ले आएगा। लेकिन जैसे मान के चलो, आ, जो डस्ट पार्टिकल ये पानी से बहकर नीचे आ गया, वो डस्ट पार्टिकल है सी, मान के चलो, ठीक है। तो इसका मतलब ये कि जो सी था वो ज़्यादा अच्छे से स्किन में एब्जॉर्ब नहीं हुआ था, इसलिए पानी मारते हुए नीचे आ गया, ठीक है। अच्छा, लेकिन अगर डस्ट पार्टिकल ए और डस्ट पार्टिकल बी, अगर ये आपकी स्किन में थोड़ा अच्छे से बैठा हुआ है, ठीक है, तो सिर्फ पानी मारने से तो साफ नहीं होगा, जो कि फैक्ट बात है, ठीक है, एड में भी ये दिखाते हैं, सिर्फ पानी मारने से तो साफ नहीं होगा, ठीक है। तो आपने क्या किया, आपने इस बार पानी, इस बार आपने पहले क्या किया, एक फेस वॉश लगा लिया, फिर उसके बाद आपने पानी मारा, ठीक है। तो फेस वॉश लगा के फिर आपने पानी मारा, तो let us suppose dust particle B भी निकल आया, ठीक है, बी भी निकल आया। अच्छा एक बात बताओ, बी को निकालने के लिए थोड़ा ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ा, क्यों? क्योंकि जो बी डस्ट पार्टिकल है, डस्ट पार्टिकल बी है, वो आपकी स्किन में ज़्यादा अच्छे से एब्जॉर्ब हुआ था, इसलिए उसको निकालने के लिए हमें ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ा। यही तो होता है, ठीक है। और सिर्फ पानी से आपने डस्ट पार्टिकल सी को निकाल दिया, मतलब सी ज़्यादा अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं हुआ था, ठीक है। अच्छा, अब कौन बचा है आपके पास? ए, ठीक है। Let us suppose आपके पास डस्ट पार्टिकल बचा है ए, ठीक है। अब आप क्या करो, फेस वॉश लगाया, फिर उसको अच्छे से मसाज करोगे, ठीक है, अच्छे से मसाज करोगे, ठीक है भाई, वो एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज ऐसे कुछ करते हैं, ठीक है, पार्लर वाले, ठीक है, या सैलून वाले। तो अच्छे से आपने मसाज किया, ठीक है, और ज़्यादा एफर्ट लगाया, तब जाकर डस्ट पार्टिकल ए निकला है, ठीक है, और अच्छे से मसाज किया, फिर आपने पानी मारा, तब जाकर डस्ट पार्टिकल ए आपकी स्किन से निकल आया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो डस्ट पार्टिकल ए था वो सबसे ज़्यादा स्ट्रांगली आपकी स्किन में एब्जॉर्ब हुआ था, ठीक है, तो इसलिए उसको निकालने के लिए सबसे ज़्यादा एफर्ट डालना पड़ा। बात समझ रहे हो? ठीक है, बस यही इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है कॉलम क्रोमेटोग्राफी, समझना, ऐसा ही कुछ सिमिलर है कॉलम क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। समझो यहां पर, समझना, आपके पास जो अलग-अलग सब्सटेंस हैं उनका डिग्री ऑफ एड्सॉर्प्शन यानी एक्सटेंट ऑफ एड्सॉर्प्शन अलग-अलग होगा, ठीक है, समझो इस बात को। तो पहले लिख लेते हैं, different, different substances have, have different degree of adsorption, degree या extent, extent of adsorption, extent of adsorption ठीक है, ठीक, जिसका एड्सॉर्प्शन ज्यादा होगा वो ज्यादा आसानी से नीचे नहीं आएगा, मतलब वो मोबाइल फेज के साथ नीचे नहीं आएगा, ठीक है। लेकिन जिसका एड्सॉर्प्शन कम है वो ज्यादा नीचे आएगा, वो मोबाइल फेज के साथ ज्यादा नीचे आ जाएगा, मतलब मोबाइल फेज को आपने डाला तो उसके साथ बहकर नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो substance with, substance with high adsorption, high adsorption moves a little, moves a little with, with mobile phase, mobile phase आपका यानी सॉल्वेंट, ठीक है, सॉल्वेंट या एलुएंट, जो बोलना चाहे आप बोल दो यहां पर। लेकिन जिसका एड्सॉर्प्शन कम है, ठीक है, वो ज्यादा फ्लो कर जाएगा किसके साथ, मोबाइल फेज के साथ, ठीक है। तो इस बात को भी लिख लो, substance with low adsorption, low adsorption moves, moves, uh, moves a lot, है ना, या moves, uh, a large distance, a large distance with, with mobile phase, ठीक है, मोबाइल फेज जो कि क्या होता है आपका सॉल्वेंट या एलुएंट, ठीक है, सॉल्वेंट बोलो या एलुएशन, अ, एलुएंट बोल दो, ठीक है, ये बात समझ गए होगे। एक और चीज बता रहा हूं आपको, जिसका एड्सॉर्प्शन ज्यादा है उसका मोबाइल फेज में सॉल्वेशन, सॉल्वेशन कम होगा, ठीक है, तो ये बात भी लिख लो, ठीक है, since, since it is solvated या eluated less with mobile phase, ठीक है, विद मोबाइल फेज, ठीक है, मतलब जिसका एड्सॉर्प्शन ज्यादा हुआ है वो मोबाइल फेज में उतना ही कम सॉल्वेट होगा, उतना ही कम घुलेगा, ठीक है, कम घुलेगा मतलब वो ज्यादा नीचे नहीं जाएगा, वो ज्यादा डिस्टेंस कवर नहीं करेगा, ठीक है। लेकिन जिसका एड्सॉर्प्शन कम है, जिसका एड्सॉर्प्शन कम हुआ है, ठीक है, वो सॉल्वेंट यानी एलुएंट के साथ ज्यादा सॉल्वेट होगा, ज्यादा घुलेगा और वो ज्यादा नीचे जाएगा, ठीक है। तो इस बात को भी लिख लो, since, Since it is solvated, highly solvated है ना, हाईली सॉल्वेटेड, हाईली सॉल्वेटेड, या फिर अगर आप एलुएंट वर्ड यूज कर रहे हो तो एलुएटेड वर्ड यूज करोगे, ठीक है, विद मोबाइल फेज, ठीक है। तो जो ज्यादा घुला है वो नीचे तक जाएगा, जो कम घुला है वो ज्यादा नीचे नहीं जाएगा, थोड़ा सा ही डिस्टेंस कवर करेगा, ठीक है। बस इसी बात पर बेस्ड है कॉलम क्रोमेटोग्राफी, ठीक है। मैंने आपको फिगर, अ, डायग्राम बता ही दिया था। पहले स्टेशनरी, अ, ये स्टेशनरी फेज है यानी एड्सॉर्बेंट, इसके ऊपर क्या रहता है, मिक्सचर ऑफ कंपाउंड जिसको आपको सेपरेट करना है, इसके ऊपर आपने क्या डाला है, सॉल्वेंट यानी एलुएंट, ठीक है। इतनी बात समझ गए होगे। अब बस वही चीज है, जैसे ही आपने सॉल्वेंट डाला, लेट अस सपोज यहां पर जो ए है इसका डिग्री ऑफ एड्सॉर्प्शन ज्यादा है, तो ये सॉल्वेंट में ज्यादा नहीं घुलेगा, सॉल्वेंट में ज्यादा नहीं घुलेगा तो ए ज्यादा नीचे तक नहीं जाएगा, ठीक है। तो अब बी और सी सॉल्वेंट में ज्यादा घुला है, क्यों? क्योंकि उसका डिग्री ऑफ एड्सॉर्प्शन कम है, उसका जो एड्सॉर्प्शन है बी और सी का वो मतलब ये एड्सॉर्बेंट पर वो कम है, वो कम एड्सॉर्ब हुआ है, तो वो सॉल्वेंट में ज्यादा अच्छे से सॉल्वेट होगा, तो बी और सी ज्यादा नीचे आया, ठीक है। तो देखो ए अलग हो गया बी और सी से, ठीक। अब बी और सी में सी का एड्सॉर्प्शन सबसे कम है, सबसे कम, तो वो सॉल्वेट ज्यादा होगा और वो सबसे नीचे आएगा, ठीक है। सी का एड्सॉर्प्शन सबसे कम है तो सबसे नीचे आएगा, ठीक है। तो अब देखो बी और सी भी अलग हो गया, ठीक है। तो ये, ये पूरा मेथड है कॉलम क्रोमेटोग्राफी का, ठीक है। जो कम सॉल्वेट होगा, जो कम एलुएट होगा वो ऊपर रहेगा, जो ज्यादा सॉल्वेट हुआ है, ज्यादा एलुएटेड हुआ है वो नीचे आएगा, ठीक है। इस तरीके से हमने क्या किया, ए बी और सी को सेपरेट कर लिया, ठीक है। यहां पर हम क्या कर रहे हैं, कॉलम, एक कॉलम ऑफ स्टेशनरी फेज का यूज कर रहे हैं, इसीलिए इस मेथड को नाम दिया गया है कॉलम क्रोमेटोग्राफी। बस यही और कुछ नहीं है, ठीक है। इसी के मैंने पूरा का पूरा यहाँ थ्योरी लिखी है। पहले एड्सॉर्प्शन क्रोमेटोग्राफी का बता दिया, उसके बाद कॉलम क्रोमेटोग्राफी को मैंने बता दिया यहाँ पर, ठीक है। इतनी चीजें आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। आप चाहे तो ये पूरा यहाँ से नोट कर सकते हो, या फिर मैंने आपको जो थ्योरी बताई है आप यहाँ से भी नोट कर सकते हो, ठीक है। आपका नोट्स अच्छा बन जाएगा, ठीक। चलो हमने कॉलम क्रोमेटोग्राफी देख ली, अब बात करते हैं थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी की। कॉलम में हम क्या कर रहे थे, नीचे फ्लो कर रहे थे, थिन लेयर में अब ऊपर फ्लो करेंगे, ठीक है। देखना, चलो ये देखो थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी, ठीक है, इसको समझते हैं। इसमें हमारे पास क्या होता है, समझो बेटा, फिर वही चीज, तीन ही चीजें चाहिए आपको, एक तो स्टेशनरी फेज, दूसरी वो मिक्सचर जिसको आपको सेपरेट करना है, तीसरा मोबाइल फेज, ठीक है, यही तीन चीज आपको चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा देखो होता क्या है, होता क्या है, समझो भाई लोग, ठीक है, समझो अपने पास एक ग्लास, ग्लास प्लेट होती है, ठीक है, एक ग्लास प्लेट हम लेते हैं सूटेबल साइज की, ठीक। फिर हम क्या करते हैं, एक सेकंड, जैसे मैं इसका यूज कर लेता हूँ, ठीक है, ये देखो समझो यहाँ पर, जैसे ये एसी का रिमोट है ना, जैसे हमने क्या किया, एक ग्लास प्लेट ले ली, ठीक है। अब ग्लास प्लेट पर हम क्या करते हैं, एक सि-, अ, सिलिका जेल की एक लेयर बनाते हैं। सिलिका जेल की लेयर पॉइंट टू एम एम की लेयर होती है, ठीक है, पॉइंट टू एम एम थिकनेस की लेयर होती है। पूरा एकदम यहाँ रगड़ दिया, पोत दिया अच्छे से, ठीक है, कर दिया। अब, अब हम क्या करते हैं, जो ये बेस है, ठीक है, ये बेस भाई उल्टा कर दोगे तो ये बेस हो जाएगा, ठीक है, सीधा कर दिए तो ये बेस हो गया। बेस से करीब दो सेंटीमीटर ऊपर, करीब करीब दो सेंटीमीटर ऊपर हम क्या करते हैं, उस मिक्सचर को जिसको आपको सेपरेट करना है इसके कंपोनेंट्स में, उसका एक स्पॉट बनाते हैं, ठीक है। हमने के-, मान के चलो यहाँ पर उस मिक्सचर को हमने एक स्पॉट बना दिया, ठीक है, स्पॉट बना दिया। अब, अब हम क्या करते हैं, इस ग्लास प्लेट को हम सॉल्वेंट में डिप कर देते हैं, सॉल्वेंट में रख दिया, ठीक है। ये सॉल्वेंट में हमने इसको क्या किया, ग्लास प्लेट को रख दिया। अब सॉल्वेंट क्या करेगा, कैपिलरी एक्शन के थ्रू यहाँ से ऊपर उठता जाएगा, ठीक है। सॉल्वेंट, सॉल्वेंट ही आपका क्या है, मोबाइल फेज। अब वही सॉल्वेंट यहाँ से ऊपर जाएगा और based on different degree of adsorption, degree of adsorption या फिर एक्सटेंट ऑफ एड्सॉर्प्शन, ठीक है, आपके अलग-अलग कंपोनेंट अलग-अलग डिस्टेंस तक जाएँगे और वो सेपरेट हो जाएँगे, ठीक है। अलग-अलग कंपोनेंट मोबाइल फेज के साथ अलग-अलग डिस्टेंस तक जाएँगे और सेपरेट हो जाएँगे, ठीक है। कोई, अ, कोई कंपोनेंट मान के चलो यहाँ तक गया, वो यहाँ आ जाएगा, उसका यहाँ पर एक स्पॉट बन जाएगा। दूसरा कंपोनेंट मान के चलो यहीं तक आया, उसका स्पॉट यहाँ बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास यहाँ पर, अ, ये थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी में हम कंपोनेंट्स को अलग करते हैं, ठीक है। अच्छा, इस तरीके से आपके पास जो ग्लास प्लेट बन जाती है जिसमें अलग-अलग कंपोनेंट्स के अलग-अलग स्पॉट आपको दिखाई जाते हैं, दिखाई देते हैं, इस ग्लास प्लेट को हम कहते हैं क्रोमा प्लेट, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, क्रोमा प्लेट, ठीक है। इतनी बातें समझ गए होंगे। अब मैं इसी को डायग्राम के थ्रू बताता हूं, ठीक है। समझो यहां पर यही उसकी थ्योरी लिखी है, ठीक है, जो एनसीईआरटी से ली गई है, ठीक है। आप चाहे तो इस थ्योरी से समझ सकते हो या फिर अब जो मैं लिखवाने चाह रहा हूं वहां से भी आप अपना नोट्स बना सकते हो, समझो, ठीक है। देखो यहां पर सबसे पहले अपने को क्या करना है मुन्ना, देखो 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 देखो, ये ये हमने क्या किया, एक ग्लास प्लेट लिया, ठीक है, समझो यहाँ पर, ठीक है, ग्लास प्लेट लिया, इसके ऊपर हमने क्या किया, ये लेट सपोज हमने, हाँ ये यहाँ से हमने इसके ऊपर क्या किया, सिलिका जेल का यहाँ पर ये लेयर बना दिया, पूरा अच्छे से सिलिका जेल का लेयर बना दिया, ठीक है, बना दो भाई अच्छे से, पोत डालो, ठीक है, है ना, जितना वो फेयर एंड लवली अपने चेहरे पर पोतते हो, ठीक है, जितना वो अच्छे से उतना ही अच्छे से यहाँ पर सिलिका जेल पोत डालो, ठीक है, अरे कोई फ़ायदा नहीं होता है वो सब, ठीक है, इंसान क्या काम से दिखता है, ठीक है, ये नहीं कि भाई फेयर एंड लवली लगा दिया एकदम ऋतिक रोशन बन जाओगे, ठीक है, ए चुपचाप यहाँ ध्यान दो, ठीक है। तो देखो हमने क्या किया, इसके ऊपर जैसे फेयर एंड लवली पोतते ना, वैसे इसके ऊपर हमने सिलिका जेल पोत डाला, ठीक है, ये देखो ये कर डाला, ठीक है। अब देखो अब क्या होगा, अब बेस से करीब दो सेंटीमीटर ऊपर, एक मिनट है ना, ये इसका लेते हैं, हाँ, बेस से करीब दो सेंटीमीटर ऊपर, ठीक है, हमने क्या किया, यहाँ पर एक स्पॉट बना दिया, ठीक है, किसका, उस कलर्ड सब्सटेंस का जिसको आपको इसके कंपोनेंट्स में सेपरेट करना है, ठीक है। अब हमने क्या किया, अब हम इसको लेकर गए और ये इसमें सॉल्वेंट में डिप कर दिया, ठीक है, सॉल्वेंट में इसका नीचे वाला जो ये है ना एंड, इसको हमने सॉल्वेंट में डिप कर दिया, ठीक है, मतलब सॉल्वेंट से केवल टच करना है, ठीक है, ये नहीं पूरा डुबो देना है, ऐसा नहीं, केवल टच होना चाहिए, ठीक है। तो अब देखो ये एक सेकंड, ये भी मैं बता देता हूँ, ये स्पॉट करीब दो सेंटीमीटर ऊपर होता है, ठीक है, और ये जो लेयर होती है कितनी होती है, पॉइंट टू एम एम थिक होती है, ठीक है। अच्छा अब देखो by capillary action, by capillary action ये क्या होगा, ये आ, आपका जो ये सॉल्वेंट है जो यहाँ मोबाइल फेस का काम कर रहा है, ये ऊपर आएगा, ठीक है, कैपिलरी एक्शन सॉल्वेंट आपका यहाँ तक आया, ठीक है, लेट अस सपोज यहाँ तक आ गया, ठीक है, आ, इसको कोई और कलर दे दो ये, ठीक है, यहाँ तक आ गया, ठीक। तो एक मिनट, ये इसको फिर मैं और बता देता हूँ, हम्म, यहाँ तक, ठीक है। तो ये आप एक मिनट, हम्म, तो देखो ये आपका क्या हो गया, सॉल्वेंट का फ्रंट, ठीक है, एक सेकेंड अच्छे से बना देता हूँ भाई, ये देखो ये आपका क्या हो गया, सॉल्वेंट फ्रंट, ठीक है, मान के चलो यहाँ तक आपका सॉल्वेंट मूव किया, इसे हम क्या बोलेंगे, सॉल्वेंट फ्रंट, ठीक है, ये क्या है आपका सॉल्वेंट फ्रंट, ठीक है, इस डिस्टेंस तक मूव किया। डिस्टेंस हमेशा हम यहां से लेंगे, उस पॉइंट से जहां पर आपने मिक्सचर का स्पॉट बनाया, इसको हम क्या बोलते हैं, बेस लाइन, ठीक है, जहां पर आपने मिक्सचर का स्पॉट बनाया है उस जगह को हम बोलते हैं बेस लाइन, ठीक है। और डिस्टेंस हमेशा हम बेस लाइन से ही देखते हैं, ठीक है। तो लेट अस सपोज ये जो डिस्टेंस था आपका ये है z, ठीक है। सॉल्वेंट कहां से कहां तक मूव किया, ये z डिस्टेंस तक। Z आप कहां से लोगे, z आप मेजर करोगे कहां से, बेस लाइन से, ठीक है। ये नहीं कि पूरा यहां से मेजर कर दिया, नहीं ना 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 ना, बेस लाइन से ही मेजर करना है, ठीक है। अब यहां पर जो कंपोनेंट थे, लेट अस सपोज ये एक कंपोनेंट ये था, ठीक है, अम, दूसरा ले लेते हैं यार, ये क्या, हम्म, एक कंपोनेंट आपका यहां तक मूव किया, ठीक है, ये यहां तक मूव किया, ठीक। तो लेट अस सपोज इसका जो डिस्टेंस था x, ठीक है, कहां से आप मेजर कर रहे हो, बेस लाइन से, ठीक है। और दूसरा जो कंपोनेंट था, ठीक है, जिसका एड्सॉर्प्शन कम हुआ था, जो सॉल्वेंट में ज्यादा सॉल्वेट हुआ है, लेट अस सपोज वो यहां तक मूव किया, ये यहां तक, ठीक है, एक सेकेंड, लेट अस सपोज वो यहां तक मूव किया, ठीक है, यहां तक मूव किया, और इस डिस्टेंस को हम लोग बोल देते हैं लेट अस सपोज वाई, ठीक है। तो क्या आप बता सकते हो, अ, एक मिनट, कंपोनेंट का नाम दे देते हैं यार, इसका नाम दे दो, अम, लेट अस सपोज हमने इसका नाम दे दिया ए, इसका नाम दे दिया बी, ठीक है। तो क्या आप बता सकते हो कि ज्यादा एड्सॉर्प्शन किसका हुआ था, ठीक है, ए का ज्यादा एड्सॉर्प्शन हुआ था तभी तो वो ज्यादा ऊपर नहीं जा पाया, ठीक है। बी का एड्सॉर्प्शन कम हुआ था तभी तो ज्यादा हाइट तक गया, ठीक है। इसी को अगर मैं दूसरे तरीके से पूछूं, किसका एल्यूएशन यानी सॉल्वेशन कम हुआ है, किसका सॉल्यूशन कम हुआ है, उल्टा, जिसका सॉल्यूशन कम होगा, ओ, सॉरी, जिसका सॉल्वेशन कम होगा वो ज्यादा ऊपर तक जाएगा, और जिसका सॉ-, हाँ, जिसका सॉल्वेशन ज्यादा हुआ है, सॉरी सॉरी मैंने उल्टा बोल दिया, फिर से बताता हूं, जिसका सॉल्वेशन ज्यादा होगा वो ज्यादा ऊपर तक जाएगा, ठीक है, और जिसका सॉल्वेशन कम हुआ है वो ज्यादा ऊंचाई तक नहीं जाएगा, वो ज्यादा डिस्टेंस कवर नहीं करेगा। तो क्या आप यहां से ऐसा बोल सकते हो कि जो ए है इसका लो, अ, इसका higher, higher degree of adsorption हुआ है, हायर डिग्री ऑफ एड्सॉर्प्शन हुआ है, ठीक है, एड्सॉर्बेंट पर, और इसीलिए इसका लोअर एल्यूएशन हुआ है, एल्यूएशन यानी सॉल्वेशन, ठीक है। अब समझो, अब बी की अगर हम बात करें तो बी ज्यादा डिस्टेंस मूव किया है, इसका, इसका मतलब यह है कि उसका एड्सॉर्प्शन कम हुआ है, ठीक है। तो बी के साथ क्या हुआ है, लोअर डिग्री या फिर extent, lower degree of adsorption. Adsorption कहाँ होता है, एड्सॉर्बेंट पर होता है। एड्सॉर्बेंट है क्या, ग्लास प्लेट जिसके ऊपर 0.2 एम एम का सिलिका जेल लगा हुआ है, ठीक है, 0.2 एम एम थिकनेस का सिलिका जेल का लेयर है, ठीक है, वही आपका एड्सॉर्बेंट है, उसी के ऊपर एड्सॉर्ब, अ, एड्सॉर्प्शन हो रहा है, ठीक है। तो लोअर डिग्री ऑफ एड्सॉर्प्शन, इसका मतलब, इसका मतलब ये है थस हायर, हायर एल्यूएशन या फिर सॉल्वेशन, ठीक है। दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल है मुन्ना, ध्यान दो, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है दोनों, ठीक है। चलो इतनी चीजें आप समझ गए होंगे, ठीक है। ध्यान दो बेटा, यहां से ही क्वेश्चन बनता है, ठीक है, सारी चीजें अच्छे से समझो, यहीं से क्वेश्चन बनता है, ठीक है। ये एक सेकंड, एक सेकंड का क्वेश्चन, एक सेकंड, एक दो सेकंड का क्वेश्चन रहता है बस, ज्यादा नहीं, ठीक है। पॉइंट समझते जाओ, सॉल्व करने में टाइम ही नहीं लगता है उसे, ठीक है। तो इतनी चीजें हम लोग समझ गए होंगे, ठीक है। अब, अब समझो यहां पर, तो सिलिका जेल के साथ होता यह है कि जो पोलर सब्सटेंस होते हैं ना, पोलर सब्सटेंस, पोलर सब्सटेंस, उनका सिलिका जेल के साथ इंटरेक्शन ज्यादा होता है, ज्यादा होता है, ठीक है, ठीक। तो होता है ना भाई, सबका अपना अपना चॉइस है, ठीक है। एक्चुअल में क्या है कि सिलिका जेल, सिलिका जेल के साथ पोलर सब्सटेंस का इंटरेक्शन ज्यादा होगा, मतलब जो सब्सटेंस पोलर है वो सिलिका जेल के ऊपर ज्यादा एड्सॉर्ब होगा और इसीलिए उसका एल्यूएशन कम होगा, ठीक है। तो इस बात को भी लिख लो, polar substance have, have higher, higher degree of adsorption, degree of adsorption, ज्यादा डिग्री ऑफ एड्सॉर्प्शन होगा, इसीलिए वो ज्यादा ऊपर नहीं जाएगा, उसका सॉल्वेशन ज्यादा नहीं हुआ तो ज्यादा ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है। देयरफॉर, देयरफॉर लोअर एल्यूएशन मतलब सॉल्वेशन, ठीक है, और इसीलिए पोलर सब्सटेंस ज्यादा डिस्टेंस कवर नहीं करता है, ठीक है। And thus, and thus and thus covers less distance, less distance from baseline, from baseline, ठीक है, बेसलाइन, ठीक है। अब कौन ज्यादा एड्सॉर्ब हुआ है, कौन कम एड्सॉर्ब हुआ है, या फिर किसका ज्यादा, अ, ज्यादा एल्यूएशन हुआ है, किसका कम एल्यूएशन हुआ है, या फिर कौन ज्यादा डिस्टेंस कवर किया है, कौन कम डिस्टेंस कवर किया है, इसको मेजर करने के लिए हमारे पास एक फ्रैक्शन होता है जिसको हम बोलते हैं आरएफ, ठीक है, रिटार्डेशन फैक्टर, ठीक है। तो समझो यहाँ पर रिटार्डेशन फैक्टर है क्या। पहले इसका मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ, ठीक है, फिर इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में चर्चा करेंगे आके, ठीक है। एक्चुअल में क्या रिटार्डेशन फैक्टर से ना बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं आजकल, ठीक है। आजकल क्या मतलब ये तो भाई फेवरेट टॉपिक है JEE वालों का, ठीक है, यहाँ से बहुत भर भर के क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं रिटार्डेशन फैक्टर है क्या, समझो यहाँ पर this is the distance, distance covered by, covered by, distance covered by substance, ठीक है, सब्सटेंस या component from base line, from base line upon, upon, upon distance covered, distance covered by eluent, eluent या सॉल्वेंट या मोबाइल फेज है ना, सॉल्वेंट फ्रॉम बेस लाइन, ध्यान देना बेस लाइन से ही देखना है, बेस लाइन से ही देखना है। बेस लाइन जनरली 2 सेंटीमीटर ऊपर होती है, हो सकता है किसी क्वेश्चन में 2 सेंटीमीटर ना बोलकर 0.5 सेंटीमीटर, अ, कर दिया गया है, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था JEE में, अभी वो भी दिखाऊँगा, ठीक है। तो देखो अगर हम यहाँ पर ए के लिए देखें, ठीक है, अगर हम ए के लिए देखें तो ए कहाँ तक गया है, एक्स तक, ठीक है, एक्स साइड तक गया है, ठीक है। तो अगर हम रिटार्डेशन फैक्टर देखें, रिटार्डेशन फैक्टर फॉर ए, तो कहाँ तक गया है, एक्स तक, ठीक है। और डिस्टेंस कवर्ड बाय सॉल्वेंट कितना है यहाँ पर, जेड, ठीक है, तो एक्स बाई जेड हो जाएगा। और अगर रिटार्डेशन फैक्टर आप देखो बी के लिए, तो बी कहाँ तक गया है, बी गया है वाई तक, वाई तक गया है, ठीक है। तो Y upon distance covered by eluent कितना, जेड, ठीक है। तो अब ध्यान दो, क्या आप यहाँ से बता सकते हो कि आरएफ किसका ज्यादा होगा, आरएफ किसका ज्यादा होगा, ठीक है, सीधी सी बात है, डिनोमिनेटर सेम है तो किसको देखना है, न्यूमरेटर को, ठीक है। तो किसका न्यूमरेटर बड़ा है मुन्ना, Y बड़ा है Z से, ठीक है, इसीलिए RF of B is greater than RF of A, ठीक है। इससे क्या पता चलता है, क्या पता चल रहा है, ऊपर देखो, ऊपर मैंने लिखा है कि जो पोलर सब्सटेंस है उसका डिग्री ऑफ एड्सॉर्प्शन ज्यादा होता है, ठीक है, तो ज्यादा होने की वजह से वो लेस डिस्टेंस कवर करेगा। अगर वो डिस्टेंस लेस कवर कर रहा है मतलब उसका आरएफ क्या होगा, लेस, ठीक है। तो चलो लिख लेते हैं इन सब बातों को। तो आरएफ से हमें क्या पता चलता है, ठीक है, समझो यहां पर आरएफ से पहली बात तो ये, पहली बात तो ये समझो यहां पर कि जो मैक्सिमम डिस्टेंस कवर होता है ना बेस लाइन से, मैक्सिमम डिस्टेंस वो किसका होगा, सॉल्वेंट का होगा, इसीलिए आरएफ हमेशा वन से कम होता है, ठीक है। तो लिख लो इस बात को। तो पहली बात तो ये कि RF is always less than one, always less than, या ऐसे इसको ऐसे लिख दो, can never be greater than one, ठीक है। RF can never be, can never be greater than one, ठीक है, ग्रेटर देन वन, वन से ज्यादा नहीं हो सकता, ठीक है। दूसरी बात, अलग-अलग टाइप का जब हम क्रोमेटोग्राफी करेंगे, ठीक है, अभी तो हम क्या देख रहे हैं, अभी तो हमने कॉलम देखा, ठीक है, टीएलसी देख रहे हैं, आगे पेपर क्रोमेटोग्राफी भी देखेंगे, ठीक है। तो अलग-अलग टाइप के क्रोमेटोग्राफी में आरएफ की वैल्यू डिफरेंट आती है, ठीक है। तो आरएफ की जो वैल्यू है, आरएफ, वैल्यू ऑफ आरएफ, ठीक है, एक सेकेंड इसको ऐसे लिख देता हूं, हाँ, value of RF, value of RF depends on type of chromatography, depends on type of chromatography, ठीक है। और, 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 और अगर आपने मोबाइल फेज, अगर आपने मोबाइल फेज यानी सॉल्वेंट अगर डिफरेंट ले लिया तो अलग-अलग सॉल्वेंट अलग-अलग डिस्टेंस तक ऊपर चढ़ेंगे, ठीक है। तो आरएफ की वैल्यू वहां पर डिफरेंट आएगी। अगर मान के चलो यहां पर आपने कोई और सॉल्वेंट लिया होता तो हो सकता है वो यहां तक जाता, ठीक है, तो Z की वैल्यू डिफरेंट आती, ठीक है ना, तो आरएफ की वैल्यू क्या हो जाती, डिफरेंट हो जाती, ठीक है। तो इसीलिए एक सेकेंड, तो इसीलिए आरएफ की जो वैल्यू है वो क्रोमेटोग्राफी पर तो डिपेंड करती है, अलग-अलग क्रोमेटोग्राफी में आरएफ अलग आएगा, और साथ ही साथ अगर आपने सॉल्वेंट यानी मोबाइल फेज डिफरेंट ले लिया तो आरएफ की वैल्यू भी डिफरेंट हो जाएगी, ठीक है। तो type of chromatography and, and mobile phase, ठीक है ना, इतनी चीजें समझ गए होगे आप, ठीक है। अच्छा, और, और देखो, और कुछ चीजें बताता हूं आप लोग को, ठीक है। Separation, separation of a substance या फिर Purification जो भी लिख लो, है ना, separation of a substance by chromatography, by chromatography depends on, depends on, depends on. पहली चीज तो ये, एक सेकंड, एक सेकंड, आरएफ में कुछ और चीजें मेरे को बतानी थी, वो भी बता देता हूं, ठीक है, एक सेकंड समझो। यहां पर आरएफ की वैल्यू और क्या-क्या बताती है, ठीक है। आरएफ की जो वैल्यू होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, पोलैरिटी के। जिसका पोलैरिटी ज्यादा उसकी आरएफ वैल्यू कम, क्योंकि वो डिस्टेंस कम ट्रेवल करेगा, कम डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, ठीक है। तो तीसरी बात तो ये। चौथी बात, ठीक है, आरएफ हमें ये भी बताता है किसका एड्सॉर्प्शन कम हुआ है, किसका ज्यादा। अगर एड्सॉर्प्शन ज्यादा हुआ है तो ज्यादा ऊपर नहीं जाएगा, तो उसका आरएफ क्या होगा, कम, ठीक है। तो लिख लो इस बात को, आरएफ इज, देखो आ, हाँ क्या बताया था मैं, जिसका एड्सॉर्प्शन ज्यादा उसका आरएफ कम, ठीक है। तो यहीं पर बता सकता था, चलो यहाँ बता देता हूँ, ठीक है। RF is inversely proportional to extent of adsorption, extent of adsorption, ठीक है, ऑन एड्सॉर्बेंट, ठीक है, एड्सॉर्बेंट या स्टेशनरी फेज, ठीक है ना, ठीक है। इतनी बातें समझ गए होगे, ठीक है। तो आरएफ की हमने इतनी बातें समझ ली, ठीक है भाई। आरएफ वन से ज्यादा नहीं हो सकता। आरएफ किसके ऊपर डिपेंड करता है, टाइप ऑफ क्रोमेटोग्राफी के ऊपर और मोबाइल फेज के ऊपर, ठीक है। आरएफ की वैल्यू उन दोनों के ऊपर डिपेंड करती है। आरएफ की वैल्यू को कंपेयर करने से हमें यह पता चलता है किसका पोलैरिटी कम है, किसका पोलैरिटी ज्यादा है, ठीक है। और, और जिसका एड्सॉर्प्शन ज्यादा होगा वो ज्यादा ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है, तो उसका आरएफ क्या होगा, कम होगा। जिसका एड्सॉर्प्शन कम हुआ है वो ज्यादा ऊपर तक जाएगा, ज्यादा ऊपर तक जाएगा, तो उसका आरएफ वैल्यू भी ज्यादा होगा, ठीक है। तो एक्सटेंट ऑफ एड्सॉर्प्शन, ठीक है, हमने ये देख लिया। चलो आरएफ का काम खत्म, ठीक है। अब, अब एक और कॉन्सेप्ट, एक और आपको थ्योरी बताता हूं, समझो। यहां पर जो सेपरेशन होता है ना, separation of a substance, of a substance By chromatography, by chromatography depends on, depends on, देखो ये सारी चीजें ना नोट्स में अच्छे से लिखना, ठीक है, इन्हीं सब पॉइंट्स के ऊपर क्वेश्चन आ चुके हैं, ठीक है, और आगे भी आने के चांसेस हैं। डिपेंड्स ऑन, पहली चीज, पहली चीज, मो, एक मिनट दूसरा कलर यूज करता हूं यार, एक ही से मजा नहीं आता है ना, मोनोटोनस हो जाएगा। मोबिलिटी, मोबिलिटी या फिर बोल सकते हो solvation of substance, of substance, ठीक है। दूसरा, दूसरा extent of adsorption, extent of adsorption, ठीक है, बता चुका हूं आप लोगों को एक्सटेंट ऑफ एड्सॉर्प्शन, ठीक है। तीसरा polar non polar nature, polar या फिर, अ, नॉन पोलर नेचर, ठीक है। एक सेकेंड, एक्सटेंट ऑफ एड्सॉर्प्शन को ही आप सॉल्युबिलिटी भी करके लिख सकते हो, ठीक है। एक सेकेंड, एक सेकेंड, मोबिलिटी यहीं, यहीं पे लिखा देता हूँ ना, यहाँ पर, ठीक है। सॉल्युबिलिटी वाला पॉइंट यहाँ लिखवा देता हूँ, ठीक है। सॉल्वेशन या फिर मोबिलिटी या फिर, आ, सॉल्युबिलिटी, ठीक है। सॉल्युबिलिटी ऑफ सब्सटेंस किसमें, विद मोबाइल फेज, है ना, मोबाइल फेज के साथ मूव करता है ना, ठीक है, ठीक है। दूसरा क्या था, extent of adsorption on, on adsorbent, ठीक है। तीसरा होता है पोलर या नॉन पोलर नेचर, पोलर और नॉन पोलर नेचर, ठीक है। चौथा होता है, चौथा, चौथा पॉइंट है length of, length of glass plate, ठीक है, length of glass plate, length of glass plate, glass plate used, ठीक है, ठीक। अच्छा, तो इस तरीके से हमने क्या कर लिया, टीएलसी थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी को पूरा स्टडी कर लिया, ठीक है। अब इसमें एक चीज मैं और आपको बताता हूँ, ठीक है। ये सारी थ्योरी यहाँ पर लिखी हुई है, आप आराम से पढ़ के समझ सकते हो। मैंने इतना, इतनी सारी चीजें आपको बता दी है, आप अब एक बार इसको खुद से भी पढ़ लोगे ना, सब समझ आ जाएगा, ठीक है। अब यहां समझो, यहां पर हमने ये चीज तो देख ली कि हम अलग-अलग कंपोनेंट के अलग-अलग, अ, ये हाइट पर, अ, अ, distance from the base line पर हम उसे, अ, इसके स्पॉट्स बना लेंगे, ठीक है। तो ये चीज तो हम समझ गए, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास जो ये ग्लास प्लेट डेवलप होती है, इसको हम बोलते हैं क्रोमा प्लेट, ठीक है, इसको हम बोलते हैं क्रोमा प्लेट, ठीक है, बात समझ रहे होगे, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास आप लोग यूज क्या कर रहे हो, एक ग्लास प्लेट यूज कर रहे हो ना यहाँ पर इस क्रोमेटोग्राफी टेक्निक में, ठीक है, इसलिए हम इसको थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपने ग्लास प्लेट के ऊपर सिलिका जेल का एक थिन लेयर बनाया हुआ है, ठीक है, इसलिए इसको थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, तो चलो आगे बात करते हैं, ठीक है। हाँ, एक चीज और बता दूँ, ये जो आप ग्लास प्लेट यूज कर रहे हो ना यहाँ पर, ठीक है, ग्लास प्लेट, ठीक है, इसको हम बोलते हैं क्रोमेटोग्राफी प्लेट, क्रोमेटोग्राफी प्लेट, ठीक है। ये बस ध्यान रखना है, ये सब छोटे-छोटे टर्म्स हैं, ठीक है, और कुछ खास नहीं इसमें, ठीक है। एक बार जब इसके ऊपर स्पॉट्स बन जाते हैं तभी हम इसे क्या बोलते हैं, क्रोमा प्लेट, ठीक है, बस और कुछ नहीं इसमें। चलो अब सीधे इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, फिर उसके बाद आप लोगों को बताता हूं पार्टीशन क्रोमेटोग्राफी, ठीक है, पार्टीशन क्रोमेटोग्राफी। देखो आप इस क्वेश्चन को देखो, जेईई मेंस में आया हुआ है, ठीक है, सिंपल सा है, कुछ खास नहीं, काम करता हूँ यार, एसी को रख देता हूँ, ठीक है, एसी का रिमोट रख देता हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पर बहुत सिंपल सा है क्वेश्चन, देखो ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक। आपको क्या बताया, एक क्रोमेटोग्राम डेवलप किया गया है ना, क्रोमेटोग्राम तो अभी आगे आएगा, ठीक है, पार्टीशन वाले में वहां बताऊँगा, ठीक है। चलो इसको देखते हैं, पेपर क्रोमेटोग्राफी आगे आएगा, ठीक है, और इसको देखते हैं और अलाउड टू, हाँ थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी, हाँ ये अपना है, ठीक है। तो यहाँ तो R F value of the most polar compound कितना होगा, ठीक है, ये आपको निकालना है, ठीक है, आर एफ वैल्यू यहाँ कितना होगा, ठीक है। तो मोस्ट पोलर कंपाउंड मैंने आपको बताया, उसका एड्सॉर्प्शन ज्यादा होगा तो वो ज्यादा ऊपर मूव नहीं कर पाएगा, वो सबसे कम डिस्टेंस कवर करेगा, ठीक है। तो ए बी और सी, यहां पर मोस्ट पोलर कौन हुआ, सी, ठीक है। ये आपकी क्या है यहां पर, बेस लाइन है ना, बेस लाइन, ठीक है, लिखा नहीं है लेकिन आपको समझना है, ये बेस लाइन है, ठीक है ना, बेस लाइन, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या बता रहा है, ठीक है, थिन लेयर यूजिंग हेक्सेन है ना, हेक्सेन यहाँ पर आपका मोबाइल फेज है, ठीक है। तो ये यहाँ से हेक्सेन यहाँ तक मूव किया, ठीक है, फिगर में इतना ही दिया हुआ है, आपको समझना है। ये जो डिस्टेंस है बेस लाइन से, ठीक है, ये आपका क्या है, सॉल्वेंट का फ्रंट है। मैक्सिमम डिस्टेंस कौन कवर करता है, सॉल्वेंट, तो ये सॉल्वेंट फ्रंट है। सॉल्वेंट फ्रंट कितना ऊपर है, 8 सेंटीमीटर, ठीक है, इतना ही आपको क्वेश्चन में गिवन था, ठीक है, जेईई मेंस में, ठीक है। तो समझो आप, आपका जो most polar, uh, most polar substance है वो कौन सा है, सी, ठीक है। तो इसका आर एफ कितना होगा, आर एफ, ठीक है, uh, ये कितना हो गया, uh, distance covered by, uh, polar substance कितना, 2, और सॉल्वेंट ने कितना डिस्टेंस कवर किया, 8 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये कितना हो गया, वन बाई फोर, यानी कितना, पॉइंट टू फाइव, पॉइंट टू फाइव तो क्या पॉइंट टू फाइव को आप ऐसे लिख सकते हो? Twenty five into ten to the power minus two. तो आर एफ का वैल्यू क्या आ गया आपके पास? ट्वेंटी फाइव, ठीक है, हो गया खत्म, इतना ही था इसमें और कुछ नहीं था, ठीक है। ये कब का है? ट्वेंटी थ्री का है हुआ, इसी साल आया हुआ है, ठीक है। चलो अगला देखते हैं, आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट है ना, कॉलम क्रोमेटोग्राफी बता दिया, ठीक है, वही अभी हमने पढ़ा है, ठीक है। क्या पढ़ा था हमने? जो ज्यादा, जो ज्यादा पोलर होगा वो ज्यादा नीचे नहीं आएगा, वो ज्यादा डिस्टेंस कवर नहीं करेगा। तो यहाँ बता सकते हो सबसे ज्यादा पोलर कौन है? सबसे ज्यादा पोलर, अभी अभी आ ही नहीं रहे ऑप्शन, हम देख ही नहीं रहे और थोड़ा डायग्राम से समझते हैं। सबसे ज्यादा पोलर कौन है? ए, और लीस्ट पोलर कौन है? सी, ठीक है। ये हो गया मोस्ट पोलर, इसीलिए ये कॉलम क्रोमेटोग्राफी में ज्यादा डिस्टेंस तक नीचे नहीं आया, ठीक है। ये क्या हो गया मोस्ट पोलर, और ये क्या हो गया लीस्ट पोलर। अभी तो हम ऑप्शन देख भी नहीं रहे हैं, ठीक है। हाँ चलो देख लेते हैं भाई क्या बता रहे हैं इसमें। From the figure of column chromatography identify the incorrect statement. Compound C is more, more polar than A and B, ठीक है, तो ये तो गलत है, तो लीस्ट पोलर है, ठीक है। सबसे ज्यादा मोस्ट पोलर ये हो गया, ये लीस्ट पोलर हो गया, हो गया। तो पोलैरिटी का ऑर्डर क्या हो जाएगा यहाँ पर? पोलैरिटी का ऑर्डर सबसे ज्यादा ए, फिर बी, फिर सी। तो भाई जो ए बात बोली जा रही है more polar than A and B, ये तो सरासर गलत है, ठीक है, पाप है ये, ठीक है, मैं तो कहता हूं पाप का बाप है ये, ठीक है, तो ये तो गलत है, ठीक है। और देखो हरगिज हर, हरगिज, हरगिज सही नहीं है, ठीक है। चलो देखते हैं, compound A is least polar, ये भी गलत है, ठीक है, सरासर गलत है। तो compound C comes out of the column before B and after A, ठीक है, वो तो जब ढक्कन खोलेंगे तब ना, देखते हैं अभी, ठीक है। Compound A spends more time in the column, ठीक है, हाँ, चलो ठीक है देखते हैं। तो identify the correct answer from the option given below, ठीक है। तो ए और बी तो आपका क्या हो गया, ए और बी, ठीक है, ये तो आपके सही हो गए, ओ सॉरी गलत हो गए, ठीक है। और compound A spends more time in the column, क्यों भाई, सबका तो बराबर टाइम है क्योंकि नीचे से बंद रहता है, ठीक है, तो ये बात तो गलत हो गई, ठीक है। तो आपका यहाँ इनकरेक्ट, ठीक है, ये भी तो इनकरेक्ट हो गया। जब आप नीचे से खोल ही नहीं रहे हो तो सब तो बराबर टाइम ही स्पेंड करेंगे ना, ठीक है, तो ये बात भी आपकी गलत साबित हो गई, ठीक है। तो बी आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक, करेक्ट आंसर, क्योंकि ए बी और डी तीनों क्या है आपके इनकरेक्ट, ठीक है, नीचे से ढक्कन खोल ही नहीं रहे हो तो सब तो बराबर टाइम स्पेंड कर रहे हैं ना, ठीक है। चलो अगला देखते हैं।
ये क्या है आपके पास, पेपर, अभी इसे आगे देखेंगे, ठीक है। और यहाँ देखते हैं थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी, ये अपना वाला है, ठीक है, पढ़ चुके हैं इसको। लाओ देखते हैं इसको। Thin layer chromatography shows the following observation, the correct order of elevation, मैंने बताया था आपको, ठीक है। अच्छा, एल्यूशन है ना या एल्यूएशन जो भी है भाई, स्पेलिंग है ना, ज्यादा ध्यान मत दो, ठीक है, हो सकता है मैंने गलत स्पेलिंग लिखी हो एल्यूएशन की, ठीक है। चलो देखते हैं इन द सिलिका जेल, ठीक है, तो देखते हैं भाई। हाँ, ये आपका क्या है, ये आपका बेस लाइन है, ठीक है, बेस लाइन। सब चीजें बता चुका हूं मुन्ना, सब हो चुका है मुन्ना मुन्नी जो भी आप लोग देख रहे हो मेरा, ठीक है, समझो यहाँ जो ज्यादा एलिवेशन होगा, जिसका ज्यादा एलिवेशन होगा वो ज्यादा ऊपर जाएगा, जिसका एलिवेशन कम है वो ज्यादा ऊपर नहीं जाएगा। तो बता सकते हो सबसे ज्यादा एलिवेशन किसका है, ऑर्डर ऑफ एलिवेशन, ठीक है, एलिवेशन की स्पेलिंग है एल्यूशन है ना, जो भी, ठीक है। सबसे ज्यादा एल्यूशन ए का है, फिर सी का, फिर लास्ट में बी का, क्योंकि जिसका एल्यूशन ज्यादा होगा वो ज्यादा ऊपर जाएगा ना मोबाइल फेज के साथ, ठीक है। तो बस देख लो यार करेक्ट ऑर्डर ऑफ एल्यूशन, ठीक है। तो सबसे ज्यादा ए, फिर सी, फिर बी, करेक्ट, बी ऑप्शन, ठीक है। चलो अगला देखते हैं, और है क्या अपने पास, नहीं, हो गया, हो गया, ठीक है। चलो अब बात करते हैं, अब बात करते हैं पेपर क्रोम पार्टीशन यानी पेपर क्रोमेटोग्राफी। देखो पेपर क्रोमेटोग्राफी को ही हम पार्टीशन क्रोमेटोग्राफी बोलते हैं, क्यों, एक सेकंड ना, मैं एक पेपर लेकर बताता हूं आपको, ठीक है। देखो यहां पर हम लोग करते क्या यहां पर, कुछ खास नहीं, हम लोग यहां पर एक पेपर उठा लेते हैं, जैसे मैंने उठाया ना, अरे नहीं रे ऐसे नहीं, यहाँ एक महंगा वाला पेपर यूज करते हैं, ठीक है, सस्ता वाला पेपर यूज नहीं करते, महंगा वाला अच्छी क्वालिटी वाला पेपर यूज होता है यहाँ पर, ठीक है, सस्ते में काम नहीं होगा यहाँ पर। देखो पेपर लिया, ठीक है, ऐसा एक रोल बना लिया हमने, ठीक है। यहाँ जो पेपर यूज होता है ना, एक स्पेशल क्वालिटी का पेपर यूज होता है, जिसमें, जिसमें पोर्स में वाटर मॉलिक्यूल ट्रैप रहता है। इसका मतलब क्या है, ऐसा पेपर है, सेल्यूलोज पेपर होता है जनरली, जिसमें वाटर मॉलिक्यूल ट्रैप रहता है पोर्स में, ठीक है। अच्छा, अब यही आपका स्टेशनरी फेज होता है, ठीक है, यही आपका एड्सॉर्बेंट यानी यही स्टेशनरी फेज है। मतलब, मतलब, मतलब क्या है, यहां वाटर ही आपका एड्सॉर्बेंट है, ठीक है, water trapped in the pores of paper, यही आपका स्टेशनरी फेज है, ठीक है। चलो इतनी बातें समझ गए। अब हम लोग क्या करते हैं, वही थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी के जैसा है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, नीचे से थोड़ा ऊपर है ना, मतलब जहां हम बेस लाइन मानेंगे वहां पर हम क्या करेंगे, स्पॉट बना लेंगे, ठीक है। एक सेकंड, यहाँ कोई पेन, हाँ चलो यहाँ पेन रखिए, हाँ ये, चलो ये देखो, हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर हम लोग एक स्पॉट बना लेंगे, ठीक है। और ये जो स्पॉट का ये, अ, बॉटम से डिस्टेंस है, यही आपका क्या हो जाएगा, बेस लाइन, ठीक है। दिख रहा होगा आपको, ठीक है। ये देखो, यही आपका क्या है, ये स्पॉट बना लिया, ठीक है। यही आपका क्या हो जाएगा, बेस लाइन, ठीक है। अब हमने क्या किया, इस पेपर को उठाकर एक जार जिसमें सॉल्वेंट रखा हुआ है उसमें हमने इसको, ये इसका जो, अ, अ, लोअर पार्ट है इसको हमने टच करा दिया, ठीक है। अब क्या होगा, ये सॉल्वेंट कैपिलरी एक्शन के थ्रू इसमें ऊपर चढ़, चढ़ते जाएगा और अलग-अलग सब्सटेंस को different degree of adsorb, different degree of adsorption के बेसिस पर अलग-अलग डिस्टेंस तक ले जाएगा। जैसे किसी को यहाँ तक ले गया, दूसरे सब्सटेंस को यहाँ तक ले गया, ठीक है, based on different degree of adsorption. तो इसी के लिए यहाँ पर एक स्पेशल टर्म यूज किया गया है, कहाँ पर, अ, एक सेकेंड, हाँ ये टर्म यूज किया गया है, कंटिन्यूअस डिफरेंशियल पार्टीशनिंग, ठीक है, ऑफ कंपोनेंट्स। ये, ये मतलब क्या है, इसका मतलब ये है डिफरेंट डिग्री ऑफ एड्सॉर्प्शन के बेसिस पर यहाँ पर अलग-अलग कंपोनेंट्स सेपरेट हो रहे हैं, ठीक है, बस यही मतलब है यहाँ पर, ठीक है। बस डिफरेंस क्या था, वहाँ पर हमने कॉलम, अ, ये सॉरी थिन लेयर में हमने क्या यूज किया था, एक ग्लास प्लेट यूज की थी। यहाँ पर हम क्या यूज कर रहे हैं, एक पेपर का यूज कर रहे हैं, ठीक है। और इसी पेपर को हमने सॉल्वेंट में ऊपर से डाल दिया था, ठीक है। मतलब ये सॉल्वेंट, अ, जो इसका बेस है ये सॉल्वेंट के सरफेस को टच कर रहा था, सॉल्वेंट इसमें ऊपर चढ़ा by means of capillary action, ठीक है। चलो इतनी चीजें समझ गए। अब मैं भी आपके मन में आ रहा हूँ कार्डबोर्ड क्या करना है, कार्डबोर्ड उठा के मारना है, ठीक है। मतलब कार्डबोर्ड से क्या काम क्या है, अरे कार्डबोर्ड से बस लटका दिया गया है भाई। अगर लटकाना रहता है तो किसी, किस, ऊपर किसी का सहारा लेते हो ना, आपको ये छत पे लटकना है तो आप कुछ ना कुछ तो लटकाओगे ना, उसी के सहारे तो लटकोगे, बस वही चीज़ है। कार्डबोर्ड के सहारे हमने इसको क्या किया, लटका दिया, सस्पेंड कर दिया है, ठीक है, बस और कुछ नहीं है, ठीक है। ये स्पॉट है, ठीक है, एक सेकंड, ये स्पॉट है और ये यहाँ देखो, एक सेकंड, ये, ठीक है, और ये आपका यहाँ से सॉल्वेंट चढ़ना शुरू हो जाएगा, ठीक है, बात समझ रहे होगे, ठीक है, बस और कुछ नहीं इसमें, बाकी सब चीजें सेम ही है यहाँ पर, ठीक है। चलो बस हो गया अपना। अब ध्यान दो, जैसे अलग-अलग सब्सटेंस के, आ, ये स्पॉट्स आपको अलग-अलग डिस्टेंस पर दिखाई दिए, ठीक है, कोई यहाँ दिखाई दिया, कोई आपको यहाँ पर दिखाई दिया, ठीक है, ठीक। तो इस तरीके से आपके पास जो पेपर डेवलप हुआ है इसको बोलते हैं क्रोमेटोग्राम, ठीक है। इस तरीके से आपका जो पेपर डेवलप हुआ है इसको हम बोलते हैं क्रोमेटोग्राम, क्रोमेटोग्राम, ठीक है। जब हमने थिन लेयर ये ग्लास का यूज किया था, वहाँ पर हम, हमारे पास जो आ, ये ग्लास प्लेट डेवलप हो रही थी विद कलर्ड स्पॉट्स, उसे हम क्या बोल रहे थे, क्रोमा प्लेट। यहाँ पर क्या बोलेंगे, क्रोमेटोग्राम, ठीक है। बस इतना सा फर्क है दोनों में, ठीक है। अच्छा, अभी एक बात समझना, अगर आपके पास कलर्ड सब्सटेंस है तो आपको यहाँ पर क्या दिख रहे हैं, कलर्ड स्पॉट्स दिख रहे हैं, आपको समझ में आ जाएगा, हाँ भाई ये अलग सब्सटेंस हो गया, ये अलग सब्सटेंस हो गया, ठीक है, सेपरेट हो गया। लेकिन अगर कोई सब्सटेंस ऐसा है जो कलरलेस है, है ना, कलरलेस है तो, तो मिस्टर इंडिया हो गया, है ना, दिखाई नहीं देगा, दिखाई नहीं देगा तो कुछ ना कुछ तो जुगाड़ करना पड़ेगा ना भाई, दिखाई नहीं दे रहा तो कैसे पता चलेगा, ठीक है। चलो उसका भी जुगाड़ है अपने पास, ठीक है। देखो हम लोग करते क्या है, to detect, to detect the spots of, the spots of colourless component, ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, पहला तरीका तो ये है यूवी रेज का, यूवी रेज यूज करो, ठीक है, यूवी रेज में उसे देखो, ठीक है, अल्ट्रा वायलेट रेज में उसे देखो, वहाँ दिख जाएगा, ठीक है। अदरवाइज उसे आप क्या करो, एक ऐसे वेसल में जिसमें आयोडीन के क्रिस्टल्स हैं वहाँ पर उसको रख दो, ठीक है। ये कलर्ड, ये कलरलेस कंपोनेंट क्या करेगा, आयोडीन के वेपर्स को एब्जॉर्ब करेगा और ब्राउन कलर का हो जाएगा, ठीक है, यूजिंग, यूजिंग, uh, आयोडीन वेपर्स, ठीक है। और तीसरा होता है, तीसरा होता है कुछ स्पेशलाइज्ड स्प्रे का यूज करो, उस स्प्रे को लगाने से वो कलरलेस कंपोनेंट डिटेक्ट हो जाता है, ठीक है। जैसे अमीनो एसिड जो होता है ना, अमीनो एसिड, उसको डिटेक्ट करने के लिए हम निनहाइड्रिन सॉल्यूशन का स्प्रे यूज करते हैं, ये एनसीईआरटी में गिवन है ये फैक्ट, ठीक है। तीसरा यूजिंग, यूजिंग स्प्रेज, ठीक है, for example amino acid is detected by, is detected by, detected by ninhydrin solution, ninhydrin solution spray, इसके स्प्रे से यूज करते हैं, ठीक है, ठीक। तो बस इतना ही था आपके पास पेपर क्रोमेटोग्राफी। अच्छा यहाँ पर ध्यान, सॉरी, तो इसके आगे की चीजें देखते हैं, ठीक है।
क्वेश्चंस भी करेंगे थोड़ी देर बाद, ठीक है। देखते हैं सब्लिमेशन, सब्लिमेशन देखते हैं, सब्लिमेशन, ठीक है। नाम से ही पता चलता है सब्लिमेशन, सब्लिमेशन मतलब कुछ ना कुछ सब्लिमेबल सब्सटेंस यहां पर इन्वॉल्व है, ठीक है। अच्छा समझो, यहां पर होता क्या है कि हमारे पास बहुत सारे सब्सटेंस ऐसे होते हैं जो हल्का सा हीट करने पर, थोड़ा सा हीट करने पर लिक्विड फॉर्म से, मतलब सॉलिड फॉर्म में होते हैं वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट ना होकर डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। जैसे आप लोगों ने कपूर देखा होगा, कपूर, करीना कपूर की बात नहीं कर रहा, ठीक है, कपूर जो पूजा में यूज होता है उसकी बात कर रहा हूं, ठीक है। अगर आप उसको हीट करोगे ना तो डायरेक्टली सॉलिड से वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। तो ऐसे सब्सटेंस को हम बोलते हैं सब्लिमेबल सब्सटेंस, ठीक है, सब्लिमेबल सब्सटेंस। तो ये जो सब्लिमेशन का टेक्निक है ना, सब्लिमेबल सब्सटेंस को नॉन सब्लिमेबल सब्सटेंस से सेपरेट करने के लिए ही यूज होता है, ठीक है। अच्छा, और एक खास बात ये, सब्लिमेशन को हम जनरली तब प्रीफर करते हैं जब अमाउंट टू बी सेपरेटेड, जब अमाउंट टू बी प्यूरिफाइड 100 मिलीग्राम से कम होता है, इसको हम तब ज्यादा प्रीफर करते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ गए होगे आप, ठीक है। देखो होता क्या है कि हमारे पास हमने जैसे क्या किया, एक सब्लिमेबल सब्सटेंस लिया जो कैम्फर है, ठीक है, और दूसरा लिया सॉल्ट। सॉल्ट क्या ये सब्लिमेबल होता है? नहीं, सॉल्ट, सॉल्ट को बहुत ज्यादा हीट करना पड़ता है, ठीक है। तो समझो यहां पर कैम्फर और सॉल्ट को हमने यहां पर ले लिया, ठीक है, इस वेसल में ले लिया, ठीक है। अब समझो इसको हम नीचे से क्या कर रहे हैं, हीट कर रहे हैं। जनरली हम डायरेक्ट हीट नहीं करते हैं, चाइना डिश को हीट करते हैं, चाइना डिश हीट होती है, फिर ये, अ, इस बीकर में जो रखा है ये हीट होगा, ठीक है। तो होगा क्या, कैम्फर कपूर जो कि सब्लिमेबल है वो हीट होकर क्या होगा, वेपर बना लेगा, और ये वेपर यहां पर जाकर क-, अ, ये क्या बोलते हैं, सॉलिडिफाई हो जाएंगे, ठीक है। बात समझ रहे हो, ठीक है भाई। ऊपर से आपने कॉटन प्लग से, अ, इसको बंद कर दिया, ठीक है, बस इतनी सी चीज है और कुछ नहीं है। बस ये चीज ध्यान रखना कि इसको हम जनरली तब प्रीफर करते हैं जब हमारे पास amount to be purified, amount to be separated 100 milligram से कम होता है, ठीक है। सब्लिमेबल को नॉन सब्लिमेबल सब्सटेंस से सेपरेट करने के लिए इस टेक्निक का यूज होता है, ठीक है। तो देखो हमारे पास जैसे कुछ सब्लिमेबल सब्सटेंस है, camphor, naphthalene, anthracene, benzoic acid, blah blah blah, है ना, ये सब आप पढ़ लो, ठीक है। इनको हम इस टेक्निक से सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो यही था सब्लिमेशन, ठीक है, बस इतनी सी चीज है, इससे ज्यादा कुछ खास नहीं इसमें, ठीक है। अच्छा, जो खास वाली चीज है वो अब आने वाली है, ठीक है, समझो उसे, ठीक है, समझना। अगला है हमारे पास क्रिस्टलाइजेशन। क्रिस्टलाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। देखो जनरली क्रिस्टलाइजेशन से क्वेश्चंस बहुत कम आए हैं, बहुत कम, लेकिन होता क्या है वो भी तो समझो यार, समझ लो ना, केमिस्ट्री पढ़ रहे हो तो समझो वो चीज भी, ठीक है भाई। अभी तक नहीं है, क्या पता आगे आने वाले समय में आ जाए, ठीक है। तो चलो समझते हैं सब, ये क्रिस्टलाइजेशन होता क्या है। देखो क्रिस्टलाइजेशन किस टेक्निक के ऊपर बेस्ड रहता है पहले मैं ये बताता हूँ। देखो क्रिस्टलाइजेशन अभी मैंने आपको बताया, अगर 100 मिलीग्राम से कम होता है ये, अ, सब्सटेंस तब हम सब्लिमेशन का यूज करते हैं, और अगर 100 मिलीग्राम से ज़्यादा है, मतलब ज़्यादा अमाउंट में आपके पास, आ, ये सब्सटेंस है, तब वहाँ पर सेपरेशन टेक्निक जो हम प्रीफर करते हैं वो होती है क्रिस्टलाइजेशन, ठीक है। देखो क्रिस्टलाइजेशन में होता क्या है, देखो क्रिस्टलाइजेशन दो चीज़ों पर डिपेंड, अ, दो प्रिंसिपल पर डिपेंडेंट है। अगर हमारे पास एक सॉल्वेंट है, ठीक है, एक सॉल्वेंट हमने ले लिया, ठीक है, ठीक, तो यहाँ पर एक सॉल्वेंट भर लो भाई, ठीक है, एक सॉल्वेंट हमने ले लिया। अब यहाँ पर let us suppose आपके पास दो सब्सटेंस है, ए और बी, ठीक है, ए और बी। तो जरूरी नहीं कि दोनों की सॉल्युबिलिटी इस सॉल्वेंट में इक्वल हो, क्या ये जरूरी है? जरूरी तो नहीं है, ठीक है। तो इसकी सॉल्युबिलिटी let us suppose हमने ले ली S1, इसकी सॉल्युबिलिटी ले ली S2, ठीक है। तो दोनों की सॉल्युबिलिटी इस सॉल्वेंट में डिफरेंट है, पहली बात तो ये, ठीक है। दूसरी बात, दूसरी बात, जब हम, जब हम इस सॉल्यूशन को हीट करेंगे, इस सॉल्यूशन को हीट करेंगे तो जो चीज स्पेरिंगली सॉल्यूबल है हीट करने पर वो क्या हो जाएगी, मोर सॉल्यूबल हो जाएगी, ठीक है। जब हम इसको हीट करते हैं, ठीक है, ऑन हीटिंग स्पेरिंगली सॉल्यूबल जो होता है ना, स्पेरिंगली सॉल्यूबल वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, उसकी सॉल्युबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। तो, अ, becomes, becomes more soluble, becomes more soluble, ठीक है। एक और खास बात, एक और खास बात, ठीक है, समझना, जो बच्चे ट्वेल्थ पढ़ चुके हैं सॉलिड स्टेट, वो ये बात जानते होंगे कि जब हम किसी लिक्विड की स्लो कूलिंग करते हैं, ग्रेजुअल हल्लू हल्लू हौले हौले कूलिंग करेंगे, तब वहाँ पर वो लिक्विड क्रिस्टलाइज फॉर्म में आ जाएगा, एमॉर्फस नहीं, क्रिस्टलाइज सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगा, क्रिस्टलाइजेशन हो जाएगा उसका, ठीक है। ये हम सॉलिड स्टेट में पढ़ेंगे ट्वेल्थ में, ठीक है। अभी मैंने आपको बता दिया, उस प्रिंसिपल का भी यहाँ पर यूज होता है, ठीक है। तो ये चीज समझो, a liquid, a liquid on gradual, on gradual cooling, gradual cooling converts to, Converts to crystalline form, है ना, या फिर क्रिस्टल्स, ठीक है। ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। चलो अब आगे बात करते हैं क्रिस्टलाइजेशन। समझो दो टाइप का होता है, एक होता है सिंपल क्रिस्टलाइजेशन, एक होता है हमारे पास फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन, ठीक है। ये लिखा हुआ है भाई, ठीक है। चलो अब मैं थोड़ा सिंपल क्रिस्टलाइजेशन बता देता हूँ होता क्या है, ठीक है। डायग्राम के थ्रू बताता हूँ कहाँ गया, ये है डायग्राम, ठीक है, अपने पास। समझो यहाँ पर होता क्या है, ठीक है, समझना। हम पहले क्या करेंगे, यहाँ पर एक सेकेंड सब इरेज कर देता हूँ, हाँ समझना हमारे पास होता क्या है, ठीक है। हमारे पास हम क्या करते हैं, एक बीकर में एक इम्प्योर सब्सटेंस को ले लिया, इम्प्योर, ठीक है। जनरली यहाँ पर जो प्योर सब्सटेंस रहता है वो ऑर्गेनिक सब्सटेंस ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिखा भी है, कहाँ गया, ठीक है, एक सेकेंड, हाँ ये यहाँ पर हमारे पास प्योर सब्सटेंस, ये जो प्योर सब्सटेंस होता है ना, ये क्या होता है हमारे पास, ऑर्गेनिक सब्सटेंस होता है, ठीक है, ऑर्गेनिक सब्सटेंस। तो ऑर्गेनिक सब्सटेंस जो कि इम्प्योर फॉर्म में है, हमने क्या किया, एक सूटेबल सॉल्वेंट के साथ उसका एक सॉल्यूशन बना दिया, ठीक है। सूटेबल सॉल्वेंट के साथ हमने ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है ना, जो इम्प्योर ऑर्गेनिक सॉल्वेंट है, उसका हमने यहाँ पे एक सॉल्यूशन बना दिया, ठीक है। ध्यान दो, ध्यान दो, सॉल्यूशन बनाने के लिए सॉल्वेंट हम उतना ही ऐड करेंगे जिससे वो, जिससे वो जस्ट सफिशिएंट वहां पर एक सॉल्यूशन बन जाए, ठीक है। सॉल्वेंट उतना ही ऐड करना जो जस्ट सफिशिएंट हो वहां पर डिसॉल्व कर लेने के लिए, ठीक है। ये नहीं कि पूरा भर भर के सॉल्वेंट ऐड कर दिया ना, वैसा नहीं करना है, और कम भी नहीं, कम भी ऐड नहीं करना है, ठीक है, जो जस्ट सफिशिएंट हो, ठीक है। अच्छा चलो इतनी बात समझ गए, ठीक है। हमने क्या किया, सॉल्वेंट ऐड करके इम्प्योर ऑर्गेनिक सब्सटेंस का हमने यहां पर क्या किया, सॉल्यूशन बना दिया, ठीक है। अब, अब, अब समझो, जो सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट, सिलेक्शन ऑफ सॉल्वेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये नहीं कि भाई किसी को भी आप सॉल्वेंट बना दोगे, ऐसा नहीं। सॉल्वेंट की कुछ खास बातें होती है, ठीक है। सिलेक्शन ऑफ सॉल्वेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। समझो यहां पर सॉल्वेंट आपके पास वही होना चाहिए जो इम्प्योरिटी और प्योर सब्सटेंस यानी कि ऑर्गेनिक, अ, कंपाउंड के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, पहली बात, ठीक है। ये देखो लिखा भी हुआ है, solvent should not react chemically with the substance, पहली बात। दूसरी बात, दूसरी बात यह है कि जो आपका ऑर्गेनिक सब्सटेंस है ये स्पेरिंगली सॉल्यूबल होना चाहिए सॉल्वेंट में, और है ना रूम टेम्परेचर पे स्पेरिंगली सॉल्यूबल होना चाहिए। और जब आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो उसकी सॉल्युबिलिटी बढ़ जानी चाहिए, ठीक है। जब आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो उसकी सॉल्युबिलिटी बढ़ जानी चाहिए, ठीक है। और, और जब आप सॉल्यूशन को कूल करोगे, कूल करोगे तो जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस है वो स-, वो क्रिस्टलाइज हो जाना चाहिए, क्रिस्टलाइजेशन हो जाना चाहिए उसका, ठीक है। ये चीज है ना, दूसरी, ये दूसरी बात थी, ठीक है।
तीसरी बात, तीसरी बात, सॉल्वेंट ऐसा होना चाहिए, सॉल्वेंट आपका ऐसा होना चाहिए, एक मिनट क्या हो गया पेन को, ठीक है, हाँ, सॉल्वेंट ऐसा होना चाहिए जिसमें इंप्योरिटी या तो डिसॉल्व ही ना हो, इंप्योरिटी या तो डिसॉल्व ही ना हो, इंप्योरिटी डिसॉल्व नहीं होगी तो तब तो बल्ले बल्ले मजा आ जाएगा, ठीक है, तब तो इंप्योरिटी की अलग लेयर बन जाएगी और प्योर सब्सटेंस का सॉल्वेंट के साथ अलग लेयर बन जाएगा, आराम से उन्हें आप सेपरेट कर सकते हो। पहली बात तो ये। या फिर, या फिर अगर इंप्योरिटी डिसॉल्व हो रही है तो इंप्योरिटी की सॉल्युबिलिटी ऑर्गेनिक सब्सटेंस से ज़्यादा होनी चाहिए सॉल्वेंट में, ठीक है, इंप्योरिटी की सॉल्युबिलिटी सॉल्वेंट में ऑर्गेनिक सब्सटेंस से ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। अगर ऐसा होगा तो जब आप, अ, ये कूलिंग करोगे तो कूलिंग करोगे तो प्योर सब्सटेंस का तो ये क्रिस्टल्स बन जाएंगे और जो और, अ, इम्प्योरिटी है जिसकी सॉल्युबिलिटी प्योर सब्सटेंस से ज़्यादा है वो सॉल्वेंट में ही रह जाएगा, ठीक है। ऐसे सॉल्वेंट को जिसमें इम्प्योरिटी घुली हुई है इसे हम क्या बोलेंगे फिर बाद में, मदर लीकर, ठीक है। मदर लीकर कहाँ गया, ये रहा मदर लीकर। मदर लीकर मतलब ये नहीं मम्मी वाला, वो नहीं, ठीक है, एक आता ना ऑफिसर चॉइस, तो मदर्स चॉइस वैसा वाला नहीं। मदर लीकर मतलब वो सॉल्वेंट जिसमें से आपने क्रिस्टल, अ, क्रिस्टल फॉर्म में ये, अ, प्योर ऑर्गेनिक सब्सटेंस को एक्सट्रैक्ट कर लिया और उसमें अभी भी इम्प्योरिटी घुली हुई है, ठीक है, वो है आपका मदर लीकर, ठीक है। चलो इतनी चीजें हमने समझ ली, ठीक है। आपका सॉल्वेंट में ये सारे कैरेक्टर होना चाहिए, ठीक है। तो चॉइस ऑफ सॉल्वेंट बहुत जरूरी है। जैसे अगर आपको शुगर और सॉल्ट को सेपरेट करना है तो आप अल्कोहल का यूज करते हो, क्योंकि अल्कोहल सॉल्ट को डिसॉल्व नहीं करता, ठीक है। और दूसरी बात, आप हॉट वाटर को यूज करोगे जब आपको बेंजोइक एसिड और नेप्थलीन को सेपरेट करना रहता है, ठीक है। तो ये कुछ कॉमन एग्जांपल है। और जैसे कॉमनली यूज्ड सॉल्वेंट आपके पास देखो ये सब होते हैं, ठीक है, कॉमनली हम इन सब सॉल्वेंट का यूज करते हैं, ठीक है। इतनी चीजें समझ गए होंगे। हमने सॉल्वेंट सेलेक्ट कर लिया, अब क्या करेंगे, अब जो आपका इम्प्योर सब्सटेंस है उसकी कुटाई कर देंगे। कुटाई पढ़ोगे लिखोगे नहीं तो तुम्हारी भी कुटाई होगी, ठीक है, समझो। यहां पर जो इम्प्योर सब्सटेंस है हमने क्या किया, उसकी कुटाई कर दी, उसे पाउडर फॉर्म में ले लिया, ठीक है, पाउडर फॉर्म में ले लिया। अब हम उसमें उतना सॉल्वेंट ऐड करेंगे जितना सॉल्वेंट जस्ट सफिशिएंट होगा उसे डिसॉल्व करने ले, कर, अ, करने के लिए, ठीक है। ये देखो अगली स्लाइड में लिखा हुआ है, ठीक है। उतना ही सॉल्वेंट ऐड करेंगे जितना जस्ट सफिशिएंट होगा आ, ये, अ, इम्प्योर सब्सटेंस को डिसॉल्व करने के लिए। कर लिया। अब, अब हम वहां पे धीरे धीरे हल्लू हल्लू मजे मजे हौले हौले उसकी कूल ओ, ये हीटिंग करेंगे, ठीक है।
क्योंकि, क्योंकि कुछ ऐसे सॉल्वेंट होते हैं जिनका बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, इसीलिए आपको जो हीटिंग करनी है धीरे धीरे हीटिंग करनी है, ठीक है। ये डायग्राम में आप देख सकते हो, हीटिंग हो रही है ना, ये यहाँ धीरे धीरे हीटिंग करनी, ये नहीं कि बस एकदम बड़ा, ठीक है, एक झटके में हीटिंग, वैसा नहीं करना है, ठीक है। अच्छा अब समझो, अब आप क्या करोगे, सॉल्यूशन को गर्म करोगे, आपके पास एक वार्म सॉल्यूशन बन जाएगा। कहाँ गया ये वार्म सॉल्यूशन बन गया। अब आप इसका धीरे धीरे कूलिंग करोगे, धीरे धीरे कूलिंग करना है, सडन कूलिंग नहीं करना है, धीरे धीरे इसको आप कूलिंग करोगे, ठीक है। तो सॉलिड स्टेट में ट्वेल्थ में आप पढ़ोगे कि जब एक लिक्विड की धीरे धीरे कूलिंग होती है तो वहां क्रिस्टलाइजेशन होता है, बस वही चीज यहां पर भी होगा। इसलिए हम यहां पर धीरे धीरे कूलिंग करते हैं, जिससे वहां पर जो प्योर ऑर्गेनिक सब्सटेंस है उसके क्रिस्टल बनने लगते हैं। देखो क्रिस्टल बन रहे हैं ना, प्योर ऑर्गेनिक सब्सटेंस के क्रिस्टल बन रहे हैं, और इम्प्योरिटी आपके पास सॉल्वेंट में घुली हुई है। देखो ये सब क्या है, इम्प्योरिटी है, ये आपके पास सॉल्वेंट में घुली हुई है, ठीक है, ठीक। अच्छा इसके बाद आप क्या करोगे, इसे अलग कर लोगे, ठीक है, कहां गया फिल्ट्रेशन, ठीक है, ये देखो सेपरेशन, ठीक है, इसे आप क्या करोगे, अलग कर लोगे बाय फिल्टरेशन, कर लिया अलग, ठीक है। तो आपको अभी क्या मिल गया, ये देखो ये आपको मिल गया आपका क्रिस्टल्स मिल गए, प्योर ऑर्गेनिक सब्सटेंस के क्रिस्टल मिल गए। अब आप इसको क्या करोगे, ड्राई करोगे। कैसे, फिल्टर पेपर के फोल्ड्स के बीच में रख के आप इसे ड्राई करोगे, या फिर एयर ओवन से आप एयर ब्लो करोगे, है ना, इस तरीके से आप इसे ड्राई कर दोगे, सुखा दो इसे, ठीक है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि आपने सुखा दिया, फिर भी, फिर भी ये कलर्ड दिखता है। कलर्ड क्यों दिख रहा है? क्योंकि कुछ ना कुछ इंप्योरिटी है, कलर्ड इंप्योरिटी है यहां पर, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या करते हैं, जब आपको कलर्ड इंप्योरिटी मिलती है तब हम एनिमल चारकोल, जानवरों की हड्डियों से बने हुए चारकोल का चुटकी भर अमाउंट, चुटकी वो कहते हैं ना, एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो सुनील बाबू, बस वही उतना ही चुटकी भर आप इसमें चारकोल डाल देते हैं। तो चारकोल जनरली एनिमल चारकोल होता था पहले, अभी तो दूसरे केमिकल यूज होते हैं। तो आप क्या करोगे, चुटकी भर चारकोल डाल दोगे, वही चुटकी भर चारकोल क्या करेगा, यहां से कलर को एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है, कलर को एब्जॉर्ब कर लेगा। बस हो गया ये आपका colourless crystalline pure organic substance, ठीक है। ये तरीका होता है क्रिस्टलाइजेशन, मतलब सिंपल क्रिस्टलाइजेशन में, ठीक है। इसी तरीके से आप जो घर में शुगर यूज करते हो ना, शुगर ऐसे ही बनती है, ठीक है। शुगर को बनाने का तरीका ऐसा ही है। पहले क्या होता था, पहले खैर एनिमल चारकोल यूज कर लेते थे, अभी दूसरे सब्सटेंस यूज करते हैं, क्योंकि एनिमल चारकोल यूज करना थोड़ा ऑब्जेक्शनेबल है ना, ठीक है भाई। अगर आप प्योर वेज हो, एनिमल चारकोल से बनी हुई शुगर खा रहे हो, तो आप कहे कि प्योर वेज हुए, ठीक है। चलो खैर कोई दिक्कत नहीं, आगे देखते हैं अब।
अच्छा, अब समझो हमारे पास फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन में क्या होता है। फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन में बस इतना सा चेंज करते हैं कि अगर आपके पास सॉल्यूशन में एक से ज्यादा सॉलिड, सॉलिड का सॉल्यूशन है, जैसे सॉलिड ए और सॉलिड बी, इसका आपके पास यहां पर सॉल्यूशन है, आपको क्या करना है, दोनों को सेपरेट करना है, ठीक है। तो आप यहां पर क्या करोगे, फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन यूज करोगे। कैसे समझो, यहां पर अगर आप मान लो कि भाई इसकी सॉल्युबिलिटी है S1, इसकी सॉल्युबिलिटी है S2, ठीक है, दोनों की सॉल्युबिलिटी डिफरेंट है, और हमने ये मान लिया कि solubility of B is greater than solubility of A, हमने ये मान लिया, ठीक है, बी की सॉल्युबिलिटी ज्यादा है, ठीक है, सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम है। अब है ना, आपने ए और बी का सॉल्यूशन बना लिया, ठीक है, और बी की सॉल्युबिलिटी ज्यादा है ए से, ठीक है। अब आप क्या करोगे, ग्रेजुअल कूलिंग करोगे, ग्रेजुअल कूलिंग, धीरे धीरे, हल्लू हल्लू, हौले हौले, आप क्या करोगे, इसकी कूलिंग करो। तो आप क्या देखोगे, पहले जो लेस सॉल्यूबल है उसके क्रिस्टल्स बनेंगे, ठीक है, ए जिस जो लेस सॉल्यूबल है, ठीक है, ये क्या करेगा, इसके क्रिस्टल्स बनेंगे, ठीक है। और जब इसके क्रिस्टल बने हैं तो आप इसको फिल्टरेशन से अलग कर लो ना, ठीक है। तो क्रिस्टल बना दिया एंड, एंड इसको आप फिल्टरेशन से अलग कर लो, अलग करो। तो अब आपके पास मम्मी वाले लीकर में, मम्मी वाले नहीं मतलब मदर लीकर में, ठीक है, मदर लीकर में अब क्या बच गया, बी का, बी का सॉल्यूशन बच गया, ठीक है। तो अब आप क्या करो, फिर से इसकी ग्रेजुअल कूलिंग करो, फिर से ग्रेजुअल कूलिंग, इस बार आपके पास बी, बी जो कि ज्यादा सॉल्यूबल था अब वो क्रिस्टलाइज होगा, ठीक है, जो ज्यादा सॉल्यूबल था अब ये क्रिस्टलाइज होगा, ठीक है, अब ये क्रिस्टलाइज होगा और बाकी सब सेम है, ठीक है, बाकी सब सेम है, ठीक है। फिर आप इसे, इसे भी फिल्ट्रेशन से निकाल लो, सुखा दो, ठीक है, एनिमल चारकोल डाल के कलरलेस बना दो, बस बाकी सब सेम है, ठीक है। तो दो टाइप का हमारे पास क्रिस्टलाइजेशन होता है, एक होता है सिंपल, एक होता है फ्रैक्शनल, ठीक है। चलो इतनी चीजें आप लोग समझ गए होंगे। I hope आपको क्रिस्टलाइजेशन टेक्निक समझ में आ गई होगी, ठीक है। ये पूरा मैंने इसकी थ्योरी लिखी हुई है, ये थ्योरी को मैंने आपको पूरा अच्छे से समझा दिया है, ठीक है। आप चाहो तो यहां से थ्योरी का यूज करके आप इसको अच्छे से लिख सकते हो, अपना नोट्स बना सकते हो, ठीक है। अदरवाइज मैंने आपको ये पूरा अच्छे से समझा दिया है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं।
चलो बच्चा, हम लोगों ने अभी तक फ्रैक्शनल क्रिस्टलाइजेशन देख लिया, ठीक है। अब बात करते हैं उसके आगे क्या होता है, ठीक है। देखो समझो, कुछ और आगे देखते हैं। डिस्टिलेशन, डिस्टिलेशन, डिस्टिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट टेक्निक है, ठीक है। आप लोग डिस्टिल वाटर वगैरह बहुत सारे टर्म्स ऐसे पढ़ते होंगे, ठीक है। समझो डिस्टिलेशन होता क्या है और इसकी ज़रूरत क्या पड़ती है। कभी-कभी क्या होता है कि हमारे पास कोई सब्सटेंस ऐसा होता है जो वोलेटाइल है और दूसरा सब्सटेंस ऐसा है जो नॉन वोलेटाइल है, ठीक है। जनरली ये लिक्विड्स के लिए यूज होता है। हमारे पास जैसे एक लिक्विड वोलेटाइल है, दूसरा नॉन वोलेटाइल है, ठीक है। उसमें कुछ नॉन वोलेटाइल इम्प्योरिटी है जैसे मान के चलो, ठीक है। तो वहाँ पर आप यूज़ करोगे डिस्टिलेशन, ठीक है, वहाँ पर आप यूज़ करोगे डिस्टिलेशन। दूसरा, अगर हमारे पास दो लिक्विड है, लिक्विड ए लिक्विड बी, इनके बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस मान के चलो बहुत ज़्यादा है। जैसे लिक्विड ए का बॉइलिंग पॉइंट है 100 डिग्री सेल्सियस, लिक्विड बी का बॉइलिंग पॉइंट है 50 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो यहाँ पर आप यूज करोगे डिस्टिलेशन, ठीक है। जब हम कहते हैं डिस्टिलेशन, इसका मतलब होता है सिंपल डिस्टिलेशन, ठीक है। तो डिस्टिलेशन या फिर सिंपल डिस्टिलेशन, ठीक है। एक सेकेंड, जब कहा जाएगा डिस्टिलेशन मतलब आपको क्या मान के चलना है, we are talking about simple distillation, ठीक है। तो कहां पर यूज होता है, देखो मैंने अभी बताया आपको, ठीक है। वोलेटाइल लिक्विड को नॉन वोलेटाइल इंप्योरिटी से सेपरेट करने के लिए और liquid which have sufficient difference in their boiling point, ठीक है। होता क्या है समझो, यहां पर हमारे पास कुछ ऐसा सेटअप रहता है। हम लोग क्या करते हैं, एक फ्लास्क में हमने दो लिक्विड ले लिया, liquid A plus liquid B, ठीक है। ये हमने यहां पर फ्लास्क में ले लिया, ठीक है। अब मान के चलो लिक्विड ए, इसका बॉइलिंग पॉइंट है 100 डिग्री सेल्सियस, लिक्विड बी का बॉइलिंग पॉइंट है 50 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अब आप जैसे ही इसको हीट करने लगोगे, ठीक है, तो टेम्परेचर जैसे ही 50 डिग्री सेल्सियस के अराउंड पहुंचेगा तो आपके पास, आपके पास लिक्विड बी जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम है, ठीक है, उसके वेपर्स यहां से बन के ये यहां कंडेंसर में आ जाएंगे लिक्विड बी के, ठीक है। कंडेंसर में आपने क्या किया, बी के वेपर्स को कंडेंस कर लिया और आपके पास यहां पर फिर बी लिक्विड फॉर्म में अलग हो गया ए से, ठीक है। तो यहां पर आपके पास क्या बचा रह जाएगा, यहां फ्लास्क में आपके पास क्या बचा रह जाएगा, वो लिक्विड जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है, ठीक है। तो एक चीज और समझो, boiling point is inversely proportional to volatility, ठीक है।
जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा उसकी वॉलेटिलिटी कम होगी। तो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि फ्लास्क में कौन सा लिक्विड बचा है, फ्लास्क में वो लिक्विड बचा रह जाएगा जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है, मतलब वॉलेटिलिटी कम है, ठीक है। और आपके पास सेपरेट होकर, ठीक है, दूसरे कंटेनर में कौन सा लिक्विड आएगा जिसका वॉलेटिलिटी ज्यादा है और बॉइलिंग पॉइंट कम है, ठीक है। तो ये चीज आप समझ गए होंगे, इसी को हम मैंने यहाँ पर थ्योरी के फॉर्म में एनसीईआरटी की थ्योरी है, ये देख सकते हो आप, ठीक है। चलो समझा दिया आप लोगों को। अब डिस्टिलेशन हमने देख लिया, ठीक है। डिस्टिलेशन में देखो यहाँ पर एक पॉइंट मैंने बताया था कि ऐसे लिक्विड जिनके बॉइलिंग पॉइंट में सफिशिएंट डिफरेंस है, ठीक है, वहां पर हम सिंपल डिस्टिलेशन यूज करेंगे। लेकिन अगर जैसे हमारे पास मान के चलो दो लिक्विड होते, एक का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस, दूसरे का 95 डिग्री सेल्सियस, अब दिक्कत हो जाती है। अब आप सिंपल डिस्टिलेशन यूज नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि भाई जैसे मान के चलो दूसरा लिक्विड होता जिसका बॉइलिंग पॉइंट 95 डिग्री सेल्सियस होता, तो आप हीट कर रहे हो, हीट कर रहे हो, टेम्परेचर जैसे ही 95 पहुंचा, बी, बी, अ, वेपराइज होने लगेगा, ठीक है। लेकिन, लेकिन 95 और 100 क्लोज है ना, ठीक है, तो थोड़ी देर और गर्म करोगे तो ये 95 से झट से 100 डिग्री सेल्सियस पहुंच जाएगा टेम्परेचर, तो ए के भी वेपर बनने लगेंगे, ठीक है। तो अब आपको प्योर, प्योर, अ, एक सिंगल लिक्विड के वेपर तो मिलेंगे नहीं, ए और बी दोनों के वेपर मिलेंगे, अब दिक्कत हो जाएगी। तो अब आप यहां पर सिंपल डिस्टिलेशन यूज नहीं कर सकते, ठीक है, आप ऐसे केस में यूज करोगे फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, ठीक है। चलो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन देख लेते हैं, बता देता हूं। देखो हमारे पास फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में बस यहां पर सेटअप वैसा ही है, देखो सेटअप वैसा ही है, बस यहां पर हमने क्या किया, यहां पर हमने एक फ्रैक्शनेटिंग कॉलम लगा दिया, ठीक है। समझो फ्रैक्शनेटिंग कॉलम, यहां पर क्या होता है, ग्लास बीड्स होते हैं, ठीक है। कंचा, कंचा जानते हो ना, कंचा, अग्निपथ वाला वो विलन, वो नहीं, कंचा ये वाला, ये वाला कंचा, ठीक है। तो ग्लास बीड्स रहते हैं, ठीक है, वही मार्बल, मार्बल, मार्बल भी बोलते हैं ना उसको, ठीक है। ग्लास बीड्स इसमें भरे रहते हैं, ठीक है। समझो यहाँ पर होता क्या है, अभी जैसे मैंने आपको एक पॉइंट बताया, ध्यान रखना वो काम आएगा यहाँ पर, जिसका बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगा उसकी वॉलेटिलिटी कम होगी, ठीक है। और इसको दूसरे तरीके से बोलो, जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम है वो ज्यादा वॉलेटाइल है, ठीक है। अब समझो यहां पर, जैसे हमारे पास यहां पर दो लिक्विड है, liquid A plus liquid B.
इसका लिक्विड ए का boiling point 100 degree Celsius, liquid B का बॉइलिंग पॉइंट 95 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। आपने क्या किया, यहाँ हीट करना शुरू किया, ठीक है, हीट करना शुरू किया। अब आप, आप यहाँ पर जैसे 95 डिग्री सेल्सियस तक हीट करोगे तो यहाँ पर पहले कौन वेपर बनाएगा, बी वेपर बनाएगा, ठीक है, बी के वेपर बनेंगे। लेकिन हल्का सा और आप मतलब इसको थोड़ा और समय के लिए हीट करोगे तो ये 95 से झट से 100 डिग्री सेल्सियस पहुँच जाएगा। तो आप देखोगे कि यहाँ पर ए के भी वेपर आ गए, ठीक है, ए के भी वेपर आ गए यहाँ पर। अब दिक्कत हो गई ना, तो इसीलिए यहाँ पर ये, अ, ग्लास बीड्स का कॉलम लगाया गया है। देखो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर बीड्स के अलग-अलग लेयर्स हैं, ठीक है, अलग-अलग लेयर्स हैं। जितने ज्यादा लेयर होंगे ना ग्लास बीड्स के, उतना ही अच्छा रिजल्ट आएगा, उतना ही अच्छा रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो कॉमर्शियली क्या होता है, मतलब हंड्रेड्स ऑफ लेयर होते हैं यहाँ पर ग्लास बीड्स के, ठीक है। समझो होता क्या है यहाँ पर, समझना। वो कहते हैं ना कि भाई अगर रास्ता कठिन हो तो जो कमजोर होता है ना वो पहले गिर जाता है, होता है ना ये बात आप कहा, कहावत सुनी होगी आपने कि अगर रास्ता टफ है, ठीक है, अगर आ, आप किसी रास्ते पर चल रहे हो और वो रास्ते में बहुत सारी मुश्किलें हैं, तो जो कमजोर शख्सियत है वो पहले पीछे हट जाएगी, ठीक है, और जो इरादों से मजबूत है वही आखिर तक जाएगा, अपनी मंजिल तक पहुंचेगा, ठीक है। ये होता है लाइफ का भी यही रूल है, यहाँ का भी वही रूल है, है ना। केमिस्ट्री और लाइफ में सेम ही चीज होती है यार, क्या बताएँ, ठीक है। समझो यहाँ पर तो देखो ए और बी दोनों के वेपर यहाँ से उठ रहे हैं, ठीक है। अब ए की वोलेटिलिटी कम है, ठीक है, तो ए, ए के जो वेपर है उसने जैसे यहाँ पर फर्स्ट लेयर पर टच किया तो ये जल्दी से कंडेंस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ए की वोलेटिलिटी कम है, ठीक है। अब बी के भी वेपर कंडेंस होंगे, लेकिन, लेकिन होगा क्या, यहाँ पर नीचे से और वेपर आ रहे हैं बी के, क्योंकि बी ज्यादा वोलेटाइल है तो बी के ज्यादा वेपर आएँगे और वो क्या करेंगे, ऊपर जो बी के वेपर हैं उसे हीट देंगे, जिससे फर्स्ट लेयर से वो सेकंड लेयर में जाएगा, ठीक है। ए तो कंडेंस हो गया, अब फिर ए के नए नए वेपर आएँगे जिसमें से कुछ वेपर सेकंड लेयर तक पहुँचेंगे। ए के कुछ वेपर पहुँचे, बी के ज्यादा वेपर पहुँचे, क्यों? क्योंकि ए की वोलेटिलिटी कम है, बी की वोलेटिलिटी ज्यादा है, इसलिए बी के वेपर ज्यादा पहुँचेंगे सेकंड लेयर में, ठीक है। बस ऐसे ही चलते चला जाएगा और सक्सेसिव लेयर में बी के वेपर ज्यादा पहुंचेंगे, ए के लेयर और ए के वेपर कम पहुंचेंगे। क्यों? क्योंकि बी ज्यादा वोलेटाइल है, ए लेस वोलेटाइल है। हर एक लेयर पर कंडेंसेशन हो रहा है नो डाउट, लेकिन अगली लेयर में किसके वेपर ज्यादा पहुंचेंगे? जिसका, जिसका वोलेटिलिटी ज्यादा है, ठीक है। इसलिए मैंने आपको बताया कि जितने ज्यादा लेयर होंगे उतना ही अच्छा रिजल्ट आएगा यहां पर, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या होगा, जब टॉप में ये वेपर पहुंचेंगे तो ये ज्यादा रिच होंगे किसमें? ज्यादा रिच होंगे more volatile, more volatile liquid में, ठीक है, मतलब जिसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा, ठीक है। तो यहां पर बॉइलिंग पॉइंट किसका कम है? बी का, ठीक। तो इस तरीके से आप क्या करोगे, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 90%, 95%, 99% प्योर वेपर आप बी के ऑब्टेन कर लोगे यहां पर, ठीक है, बी के वेपर। फिर आप क्या करोगे, यहां कंडेंसर से पास किया, कंडेंसर में बी लिक्विफाई हो जाएगा और अल्टीमेटली आपको यहां पर बी मिल जाएगा, ठीक है, और ए यहां पर पीछे रह जाएगा। वही कहानी है भाई, यहां पर भी क्या हुआ था, जो ज्यादा वोलेटाइल था वही आपको यहां पर एंड में मिला था, और जो लेस वोलेटाइल है वो आपको यहां पर, अ, बीकर में या फ्लास्क में मिला था, ठीक है। बस वही चीज यहां पर भी हो रही है, ठीक है। यही सब थ्योरी यहां पर लिखी है, ठीक है। अच्छा, तो अब समझना, ये चीज सारी, अ, एनसीईआरटी की थ्योरी है, ठीक है। आप देख सकते हो इसमें कुछ खास है नहीं, मैंने सारी चीजें एक्सप्लेन कर दी है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है, कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे पास कुछ लिक्विड्स ऐसे रहते हैं जिसको बॉइलिंग पॉइंट तक आप हीट करोगे ना तो डिकम्पोज हो जाते हैं, ठीक है। बॉइलिंग पॉइंट तक हीट करने पर डिकम्पोज हो जाएंगे, ठीक है, दिक्कत है उनके साथ, ठीक है। आप वैसे देख सकते हो एनसीईआरटी की थ्योरी थी, अगर इसमें से बता देता हूँ थोड़ा, vapour of such liquid are form with same temperature range, हाँ बता दिया, ठीक है। Is used in such cases, है ना, liquid vapour pass through fractionating column, ठीक है। तो फ्रैक्शनेटिंग कॉलम फिगर में vapours of liquid with higher boiling point condense, हाँ बता दिया, बता दिया, बता दिया, ठीक है। तो चलो अगला बताता हूँ आपको। तो अभी मैंने क्या बताया, कभी-कभी कुछ ऐसे लिक्विड होते हैं जिसको बॉइलिंग पॉइंट तक हीट करने पर वो डिकम्पोज होने लगते हैं, ठीक है, दिक्कत होती है वहां पर। ऐसे में हम क्या करते हैं, ठीक है, ये वही सब चीज़ है, ठीक है। हाँ एक सेकंड, एक सेकंड, बस एक चीज़ और बता दूं, ये फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट यूज होता है पेट्रोलियम इंडस्ट्री में अलग-अलग प्रोडक्ट्स बनाने के लिए, ठीक है, पेट्रोल, डीजल, है ना, केरोसिन वगैरह ये सब, ठीक है। चलो वापस से अपने टॉपिक पे आते हैं। तो समझना, जो लिक्विड बॉइलिंग पॉइंट तक हीट करने पर डिकम्पोज होने लगते हैं वहां पर हम क्या करेंगे, ठीक है।
वहाँ पर हम डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर का यूज करेंगे, ठीक है। समझना यहाँ पर होता क्या है, देखो बता देता हूँ, जहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है और जो अपने बॉइलिंग पॉइंट या उसके अराउंड थोड़ा सा बॉइलिंग पॉइंट से हल्का सा अगर टेम्परेचर कम है तो वहां पर डिकम्पोज होने लगते हैं। तो ऐसे केस में हम क्या करते हैं, डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर का यूज करते हैं। अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर मतलब समझो समझो समझो, हमारा पूरा सेटअप वैसा ही है जैसा हमने इसमें, अम, ये क्या बोलते हैं सिंपल डिस्टिलेशन में किया था, ठीक है। थोड़ा सा डिफरेंस ये रहता है कि हमारे पास एक कैपिलरी रहती है एयर को रेगुलेट करने के लिए और यहाँ पर आपके पास वैक्यूम पंप होता है, ठीक है। वैक्यूम पंप से आप क्या करते हो, प्रेशर को रिड्यूस करोगे, ठीक है। समझो प्रेशर को रिड्यूस क्यों करते हैं, आपको ये बात पता होगी कि जब हाई टेम्परेचर, हाई एल्टीट्यूड्स पर हम जाते हैं, ठीक है, जैसे हिमाचल प्रदेश आप चले जाओ, दार्जिलिंग चले जाओ, मसूरी चले जाओ, ठीक है, तो हाई एल्टीट्यूड पर, पहाड़ों पर जाने पर आपने ये चीज़ सुनी होगी कि जो चाय है ना वो जल्दी बन जाती है। क्यों? क्योंकि वहां पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम है। तो जब प्रेशर कम रहता है तो बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है, कम हो जाता है। भाई वेपर्स बनाने के लिए आपका होना क्या चाहिए, देखो कोई भी चीज़ बॉयल कब होती है, जब लिक्विड का वेपर प्रेशर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर इक्वल हो जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप प्रेशर ही रिड्यूस कर दोगे तो जो बॉइलिंग पॉइंट होता है वो भी तो रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। बस वही चीज़ यहाँ पर भी है। देखो यहाँ पर हमने क्या किया, वैक्यूम पंप के थ्रू प्रेशर रिड्यूस कर दिया। प्रेशर रिड्यूस कर दिया मतलब, मतलब अगर कोई चीज़, अगर कोई लिक्विड मान के चलो, अ, 80 डिग्री सेल्सियस पर बॉयल होती थी, ठीक है, मान के चलो 80 डिग्री सेल्सियस पर बॉयल होता था कोई लिक्विड, ठीक। अब आपने क्या किया, प्रेशर रिड्यूस कर दिया, तो अब ये liquid let us suppose 70 degree Celsius पर ही बॉयल हो जा रहा है, है ना। तो अगर आप उसे 80 डिग्री सेल्सियस तक हीट नहीं करोगे तो डिकम्पोज ही नहीं होगा। बात समझे, डिकम्पोज ही नहीं होगा। इसीलिए हम ऐसे केसेस में डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस प्रेशर का यूज करते हैं, ठीक है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक है इंडस्ट्रीज में। क्यों? क्योंकि समझो यहाँ पर ग्लिसरॉल को सोप इंडस्ट्री में स्पेंट लाई से इसी तरीके से, इसी तरीके से अलग किया जाता है, ठीक है। बाकी सारा सब सेटअप वैसा ही है, ठीक है। सेटअप मैंने आपको समझा दिया, ये एनसीईआरटी की लाइन है, ठीक। Such liquids are made to boil at a temperature lower than their normal boiling point by reducing the pressure, ठीक है, बता दिए सारी चीजें, ठीक है। अब समझो स्टीम डिस्टिलेशन, समझो स्टीम डिस्टिलेशन ये कब काम आता है। देखो समझना होता क्या है कि अगर, अगर कोई लिक्विड वाटर में इमिसिबल है, अगर कोई लिक्विड वाटर में इमिसिबल है तो सीधी सी बात है, समझना इसको, अगर कोई लिक्विड वाटर में इमिसिबल है और अगर आपने दोनों को सेम कंटेनर में रख दिया, ठीक है, तो क्या होगा, लिक्विड और वाटर, लिक्विड और वाटर अलग-अलग लेयर बना लेंगे, ठीक है, अलग-अलग लेयर बना लेंगे, ये बात समझ रहे हो आप, क्योंकि लिक्विड वाटर में इमिसिबल है, पहली बात है ना। दूसरी बात समझो यहां पर, अगर कोई लिक्विड स्टीम वोलेटाइल है, स्टीम वोलेटाइल यही बता देता हूं, अगर ये स्टीम वोलेटाइल है, स्टीम वोलेटाइल, तो जब हम इस लिक्विड से स्टीम पास करेंगे, स्टीम पास करेंगे तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, वेपर्स में, ठीक है, ये वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, ठीक। तो ऐसे कंडीशन में हम क्या करते हैं, डिस्टिलेशन की एक और टेक्निक है स्टीम डिस्टिलेशन, इसका यूज करते हैं, समझना वही चीज है, it is use to separate substance which are steam volatile and immiscible with water, ठीक है। तो देखो यहां पर होता क्या है, डायग्राम के थ्रू समझते हैं। ये देखो हमारे पास यहां पर वाटर है, ठीक है, वाटर, वाटर से आप क्या करोगे, स्टीम बनाओगे यहां पर, ठीक है, ये स्टीम यहां से पास हो जाएगी, ठीक है, स्टीम। अब ये स्टीम यहां से आई और दूसरे फ्लास्क में जिसमें वो लिक्विड भरा है जो कि स्टीम वोलेटाइल है, स्टीम वोलेटाइल, ठीक है, आपने क्या किया, यहां पर स्टीम डाल दिया, ठीक है, यहां पर आपने क्या किया, वाटर को हीट किया, स्टीम जनरेट किया, उस स्टीम को आपने इस लिक्विड में डाल दिया, ठीक है। अब इस स्टीम से ये लिक्विड क्या होगा, वोलेटाइल है ना, मतलब, अ, इस स्टीम की वजह से ये लिक्विड क्या करेगा, वेपर फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है, वेपर फॉर्म में आ जाएगा। अब समझो यहां पर, अब यहां जो आपको, यहां जो आपके पास, अ, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ये दो प्रेशर के सम का, अ, वो होगा, दो प्रेशर का, अ, सम होगा, ठीक है। एक तो होगा वेपर प्रेशर ऑफ लिक्विड, दूसरा vapour pressure of water. Vapour pressure of water को एक्वस टेंशन भी बोलते हैं, पता होगा ये चीज आप लोग को, ठीक है। तो यहां पर समझना, atmospheric pressure will be equal to P one plus P two, ठीक है, where P one is the vapour pressure of liquid, P two is the vapour pressure due to water, ठीक है। अच्छा अब समझो, तो क्या आप बता सकते हो P1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर से क्या होगा, कम होगा, कम होगा ना, एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम होगा, ठीक है। तो इसीलिए क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि यहाँ जो लिक्विड है इसका, इसका बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा, ठीक है, बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो प्रेशर है, प्रेशर देखो यहाँ पर ये लिक्विड, मतलब आपने स्टीम पास किया तो ये बॉयल कब होगा, जब यहाँ जो प्रेशर है ये प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल होगा, तभी तो ये बॉयल होगा, तभी तो ये बॉयल होगा, ठीक है। और आपने यहाँ पर ये देखा कि ये जो P1 है ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम है, ठीक है, ठीक ठीक। तो अगर P1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम हो गया तो इसका मतलब इस लिक्विड का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो भी कम हो गया, ठीक है, इस लिक्विड का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो भी कम हो गया, ठीक है। तो इस स्टीम पास करने से ये लिक्विड भी यहां से क्या हो जाएगा, बॉयल हो जाएगा, ठीक है, बात समझ रहे हो, ठीक। अब आपने क्या किया, दोनों वेपर्स को यहां पर इस कंटेनर में कंडेंस करके ले आए, ठीक है। तो कंडे-, अ, कंडेंस करने से दोनों क्या हो जाएगा, लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा, वाटर और डिस्टिल्ड लिक्विड, ठीक है। एक वाटर हो गया और दूसरा वो लिक्विड जो कि अब डिस्टिल हुआ है, स्टीम डिस्टिल्ड हुआ है इनफैक्ट, ठीक है। तो अब आपके पास यहाँ पर दो लेयर बन गई, ठीक है। अब आप इनको सेपरेट कर सकते हो, जैसे फ्रैक्शनेटिंग, अ, जैसे ये, अ, अभी हम आगे पढ़ने वाले हैं सेपरेटिंग फनल, वहां से सेपरेट कर सकते हो, ठीक है। चलो, तो यही सब चीज़ें मैंने यहाँ पर एनसीईआरटी की थ्योरी में यही सब चीज़ें गिवन है, ठीक है। ये देखो पी एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज, ये क्या है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, लिख देता हूँ, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। This is equal to P one plus P two. Since P one is lower than P, the organic liquid vaporizes at lower temperature than its boiling point, ठीक है। और यहाँ पर जैसे एक चीज और समझो, यहाँ पर ये एग्जाम्पल ध्यान रखना, एनिलीन, एनिलीन को एनिलीन और वाटर के मिक्सचर से इसी तरीके से सेपरेट किया जाता है, ठीक है। ये एग्जाम्पल, ये, ये एग्जाम्पल आपको ध्यान रखना है, ठीक है, क्वेश्चन यहीं से आते हैं, ठीक है। चलो, तो ये मैंने आपको समझा दिया। अब, अब हम बात करते हैं जो हमारे पास लास्ट सेपरेशन टेक्निक है, अ, सेपरेटिंग फनल का यूज करते हैं, ठीक है। वो दिखा देता हूँ, पहले आपको डायग्राम दिखा देता हूँ। देखो हमारे पास ये एक सेटअप होता है। देखो होता क्या है यहाँ पर, एक सेकंड पहले आपको समझा देता हूं। देखो अगर आपके पास कोई ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, Organic substance plus water, ठीक है। अगर आपके पास ऐसा कोई सॉल्यूशन है तो आपको ये चीज तो पता होगा कि ऑर्गेनिक सब्सटेंस पानी में लेस सॉल्यूबल होंगे, ठीक है। Like dissolves like rule, organic substance पानी में लेस सॉल्यूबल है और आपको इस ऑर्गेनिक सब्सटेंस को पानी में से निकालना है, ठीक है। तो आपने क्या किया, आपने क्या किया कि, अ, एक सेकेंड, आपने क्या किया कि यहां पर इस सॉल्यूशन में, इस सॉल्यूशन में आपने डाल दिया, ऐड किया एक ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, ठीक है। आपने इसमें ऑर्गेनिक सॉल्वेंट ऐड किया, ठीक है, और आपने इसको विगरसली शेक किया, ठीक है, ऐसे ऐसे शेक कर डाला, ठीक है। तो होता है ना शेक वेल बिफोर यूज, ठीक है, बस वही आपने क्या किया, एकदम विगरसली इसको शेक कर डाला, ठीक है। तो होगा क्या, होगा ये कि जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस पानी में लेस सॉल्यूबल था ये इसमें आ जाएगा, किसमें, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में आ जाएगा, ठीक है। तो अब आपके पास दो लेयर बन गई, एक तो हो जाएगी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट की layer, organic solvent plus water की लेयर, ठीक है। आपके पास दो लेयर बन जाएगी, अलग-अलग लेयर। तो यहां से आप क्या करोगे, नीचे से ढक्कन खोलकर ये आप, अ, वाटर को निकाल लो, ठीक है। तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट आपके पास ऊपर बचा रह जाएगा। इस ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में से आप ऑर्गेनिक सब्सटेंस को एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, ठीक है, ये एवापोरेशन वगैरह से आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यही है, यही प्रोसेस डिफरेंशियल एक्सट्रैक्शन कहलाता है, ठीक है, या सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन, ठीक है। देखो यहाँ पर आपके पास पहले क्या था, organic compound, organic compound aqueous layer में था, मतलब एक्वस सॉल्यूशन में। आपने यहां पर क्या किया, एक ऑर्गेनिक सॉल्वेंट ऐड किया। क्यों? क्योंकि ऑर्गेनिक कंपाउंड ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में ज्यादा सॉल्यूबल होगा, ठीक है। फिर आपने क्या किया, विगरसली शेक कर डाला, ठीक है, जय भोलेनाथ, है ना, ऐसे शेक कर डाला, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होगा, ऑर्गेनिक कंपाउंड इस सॉल्वेंट में आ जाएगा और नीचे आपके पास वाटर बचा रह जाएगा, ठीक है। नीचे से ढक्कन खोल के निकाल लो, ठीक है। ये जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है ना इसके लिए, इसको बोलते हैं सेपरेटिंग फनल, ठीक है। चलो, तो हम लोगों ने सेपरेशन टेक्निक्स तो देख ली है, ठीक है। अब जरा इसके क्वेश्चंस का डालते हैं। चलो भाई क्वेश्चन देख लेते हैं। Which purification technique is used for high boiling point decompose near its boiling point, ठीक है। कौन कौन सा होता है, कौन सा होता है बताओ? यही होता है रिड्यूस प्रेशर डिस्टिलेशन, ठीक है। अगला देखते हैं, the distillation technique most suitable, uh, suited for. चलो इस क्वेश्चन को देखते हैं। Distillation technique most suited for separating glycerol from spent lye, ठीक है, ये भी हमने अभी पढ़ा है। क्या होगा, डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस्ड प्रेशर, ठीक है। चलो आगे देखते हैं।
और, और, और ये क्वेश्चन, ठीक। Following chromatogram was developed by adsorption of ये 6 सेंटीमीटर, ठीक, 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 रिटार्डेशन फैक्टर निकालना है, रिटार्डेशन फैक्टर। तो देखो यहाँ पर आपके पास ये रहा सॉल्वेंट फ्रंट, ठीक है, कितना हो जाएगा, देखो 6 सेंटीमीटर की तो आपके पास प्लेट है, 0.5 सेंटीमीटर ये, 0.5 सेंटीमीटर ये, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा सॉल्वेंट फ्रंट, ठीक है, मतलब सॉल्वेंट का डिस्टेंस कवर्ड कितना हो जाएगा, बेस लाइन से ही लेंगे, ये आपका बेस लाइन है ना, ठीक है, तो कितना हो जाएगा ये 5 सेंटीमीटर का हो गया, ठीक है। अब, अब, अब रिटार्डेशन फैक्टर आपको ए का निकालना है, ठीक है, तो ए का डिस्टेंस कितना हो गया 3 सेंटीमीटर, तो आर एफ निकाल दो, आर एफ 3 अपॉन 5 कितना 0.6, यानी कितना 6 into ten to the power minus one, ठीक है, तो यहाँ कितना आ जाएगा 6, ठीक है। अगला देखते हैं, um, statement is correct for paper chromatography, ठीक है, water present in the mobile phase gets adsorbed by the paper, है ना, नहीं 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 नहीं, water present in the pores of the paper form the stationary phase, सही है सही है सही है, ये सही है, ठीक है। चलो अगला देखते हैं, क्वेश्चन हो गया था ये, ठीक है, ये भी हो गया था, ठीक है। पेपर क्रोमेटोग्राफी के बारे में कौन सी बात करेक्ट है, ठीक है, वाटर प्रेजेंट, अच्छा ये तो दोबारा हो गया क्या, ठीक है, अच्छा ये क्वेश्चन दूसरी बार आ गया, water present in the pores of the paper form the stationary phase, ठीक है। अगला ये भी हो गया था, ठीक है, और डूमा मेथड अभी नहीं हुआ है, ठीक है, चलो इसको देखते हैं। टीएलसी एनालिसिस ऑफ 3 कंपोनेंट, ठीक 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 ठीक, ये पूरा डेटा दे दिया गया है, ठीक है। अम, ए का रिटार्डेशन फैक्टर, सी का रिटार्डेशन फैक्टर इतना है, बी का इतना है, ए का इतना है, ठीक है। तो ये चीज़ तो हमने पढ़ी है कि जिसका रिटार्डेशन फैक्टर कम है उसका एड्सॉर्प्शन ज़्यादा हुआ है और उसकी सॉल्युबिलिटी, उसकी सॉल्युबिलिटी मोबाइल फेज में कम है, ठीक है। तो देखते हैं भाई इसके बेसिस पर क्या क्या कह रहा है। Not correct, A is the most non polar, सही है, क्योंकि ये पोलर होता तो उसका एड्सॉर्प्शन ज़्यादा होता, नॉन पोलर है मतलब उसका एड्सॉर्प्शन कम हुआ है और वो ज़्यादा ऊपर तक जाएगा, ठीक है, तो ये बात तो सही है भाई, ये तो सही है। और C is the most soluble component, अगर ये सी ज़्यादा सॉल्युबल होता तो, तो ज़्यादा ऊपर जाता ना, उसका आर एफ ज़्यादा होता, ठीक है, तो ये बात तो गलत है। और A will be eluted first, सही है, ए ज़्यादा सॉल्वेट हुआ है, ज़्यादा वो सॉल्युबल है, ठीक है, इसलिए तो ज़्यादा ऊपर तक गया है, तो ये बात भी सही है। C is the most strongly adsorbed, है ना, एक सेकेंड, एड्सॉर्ब्ड होगा, एड्सॉर्ब्ड, ठीक है, एड्सॉर्ब्ड कंपोनेंट सही है, सही है, ये भी बात सही है। तो यहाँ तो आपको क्या निकालना था, नॉट करेक्ट, ठीक है, तो आपका ऑप्शन क्या होगा, बी ऑप्शन। नेक्स्ट देखते हैं, chromatogram separation, uh, of purification of compound is independent of physical state, है ना, बाकी तीनों मैं लिखा चुका हूं आप लोग को, ठीक है, पीछे हम लोग डिस्कस कर चुके हैं सारी चीजें।
और incorrect for R F, R F के बारे में क्या इनकरेक्ट है? आर एफ वन से ज़्यादा नहीं हो सकता, मोबाइल फेस पर डिपेंड है ना, ना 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 ना, ये, ये इनकरेक्ट है, ठीक है। और देखते हैं भाई, principle of column chromatography. Column chromatography में कहां पर एड्सॉर्प्शन हो रहा था? सॉलिड फेज में, ठीक है। तो differential adsorption of the substance on the solid phase, ठीक है, पढ़ चुके हैं हम लोग ऑलरेडी। और असर्शन रीजन बचा है, इसको देख लेते हैं। Two statement, one is labelled as assertion, ठीक है, ठीक ठीक ठीक। Thin layer chromatography is an adsorption chromatography, TLC, हाँ सही है, ये बात तो सही है। A thin layer of silica gel is spread over a glass plate of suitable size, सही है, ये भी बात सही है, ठीक है। तो असर्शन सही है, रीजन भी सही है, ठीक है। और देखते हैं फिर ये, ये क्वेश्चन बचा रह गया, ठीक है, इसको कर लेते हैं, ठीक। अ, पेपर क्रोमेटोग्राफी के बारे में, R F, R F value of A, देखो ए कहाँ से कहाँ तक ट्रेवल किया है, ये बेस लाइन से दो सेंटीमीटर ट्रेवल किया है, ठीक है। और सॉल्वेंट कहाँ, फाइव सेंटीमीटर ट्रेवल किया है, ठीक है। तो आर एफ क्या होगा, टू बाई फाइव, कितना, पॉइंट फोर, यानी four into ten to the power minus one, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर, ठीक है। और क्या था अपने पास, purification टेक्निक, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, ठीक है, हाँ ये हो गया, एक मिनट एक मिनट, हाँ ये हो गया ना अपने पास, ठीक है, ये भी हो गया, ठीक है, ये हो चुका है, अभी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। चलो डिटेक्शन पढ़ लेते हैं। डिटेक्शन, डिटेक्शन देखो हमारे पास क्या होता है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड में बहुत सारे अदर एलिमेंट्स हो सकते हैं, नाइट्रोजन हो सकता है, ठीक है, और कार्बन हाइड्रोजन तो होता ही है, नाइट्रोजन होता है, फॉस्फोरस होता है, सल्फर होता है, हेलोजन्स होते हैं, ठीक है। उनको डिटेक्ट करने की टेक्निक हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो देखो होता यह है कि जैसे अगर हमारे पास नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, सल्फर, हेलोजन्स, ठीक है, तो इनको डिटेक्ट करने के लिए हमारे पास एक टेस्ट होता है, लसाइन टेस्ट, लसाइन टेस्ट, ठीक है। तो लसाइन टेस्ट इन सब के लिए होता है, ठीक है। लसाइन टेस्ट, लसन टेस्ट, जो बोलना है बोल दो, ठीक है, ठीक, लसाइन लसन, ठीक। तो देखो होता यह है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड को, ऑर्गेनिक कंपाउंड को हम क्या करते हैं, हीट करते हैं, जबरदस्त तरीके से हीट करते हैं, ठीक है। ऐसे हीट करते हैं कि आप ये मान के चलो उसमें एलिमेंट वो अपने एलिमेंटल फॉर्म में आ जाता है, ऐसे हीट करते हैं, ठीक है। तो उसके बाद फिर उसमें हम सोडियम सोडियम ऐड करके सोडियम फ्यूजन बना लेते हैं, ठीक है, सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट बना लेते हैं, ठीक है। हीट किया, सोडियम ऐड किया, फिर और हीट कर दो तो सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट बन जाता है, सोडियम के साथ वो एलिमेंट्स मिक्स हो जाते हैं, ठीक है, और सोडियम के साथ अपने अपने रेस्पेक्टिव कंपाउंड्स बना लेंगे, ठीक।
अच्छा ध्यान दो, सोडियम क्या होता है? इलेक्ट्रोपॉजिटिव, ठीक। ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या होते हैं? जनरली कोवलेंट होते हैं वो। तो क्या हम ऐसा कह सकते हैं कि ये सब जो एलिमेंट्स हैं सोडियम के साथ मिक्स होकर इन्होंने आयनिक कंपाउंड बना लिए हैं, है ना। सोडियम तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव है ना, और ये सब क्या है? इलेक्ट्रोनेगेटिव। तो सोडियम के साथ ये सब फ्यूज होकर क्या बनाएंगे? आयनिक कंपाउंड, ठीक है। इतनी बात तो समझ आ गई होगी, ठीक है। तो देखो पहला हम टेस्ट देखते हैं, है ना, ये किसके लिए है भाई? हाँ ठीक ठीक, हाँ चलो, हाँ ये देखो सोडियम के साथ कार्बन नाइट्रोजन ने सोडियम आ, ये साइनाइड बना लिया है ना, और इसने सल्फाइड बना लिया, ठीक है, हेलोजन्स ने हलाइड बना लिया, ठीक है। चलो अब पहला टेस्ट हम देखते हैं नाइट्रोजन के लिए, ठीक है, नाइट्रोजन के लिए। तो देखो होता क्या है, सोडियम के साथ नाइट्रोजन, नाइट्रोजन और क्या होगा, कार्बन तो होगा ही, ऑर्गेनिक है ना, कार्बन तो होगा ही। तो सोडियम के साथ हीट करने पर इसने क्या बनाया, सोडियम साइनाइड, ठीक है। फिर, फिर इसमें फेरस सल्फेट ऐड करते हैं, फेरस सल्फेट ऐड करते हैं, फिर अल्टीमेटली हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स बनता है। कॉम्प्लेक्स, नाम हम सब याद रखने की जरूरत नहीं है, कॉम्प्लेक्स बनता है अपने पास, ठीक है। फिर देखो इस कॉम्प्लेक्स को जब हम फेरिक आयन से ट्रीट करते हैं, फेरिक आयन, अब फेरिक आयन कहां से आएगा समझो, हमने यहां पर क्या किया है, ये सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, यहां पर हमारे पास सल्फ्यूरिक एसिड भी होता है, ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड। तो सल्फ्यूरिक एसिड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, पता है हम लोगों को, तो ये क्या करेगा, इसे फेरिक आयन में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। यहां लिख देता हूं ना सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड ने क्या किया, फेरिक आयन को, सॉरी फेरस आयन को फेरिक आयन में कन्वर्ट कर दिया। अब यही फेरिक आयन क्या करेगा, ये अल्टीमेटली इस कॉम्प्लेक्स एनायन के साथ रिएक्ट करके प्रशियन ब्लू कलर दे देगा, प्रशियन ब्लू कलर दे देगा, ठीक है, प्रशियन ब्लू कलर, ठीक। तो अगर आपके पास प्रशियन ब्लू कलर आ रहा है, इसका मतलब ऑर्गेनिक कंपाउंड में नाइट्रोजन तो है, ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड में नाइट्रोजन है। तो भाई इस चीज को अच्छे से लिख लो कि Prussian blue, Prussian blue colour, Prussian blue indicates nitrogen. ये क्या बताता है, नाइट्रोजन के बारे में बता रहा है, ठीक है। अच्छा अब देखो अगला, देखो अगला, अगला देखो, अगला हमारे पास सल्फर, ठीक है, सल्फर का टेस्ट करने वाले हैं। सल्फर सोडियम के साथ क्या बनाएगा, सोडियम सल्फाइड, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। सल्फाइड आयन है ना अपने पास, सल्फाइड आयन, ठीक है। आप लोगों ने देखा होगा कि जो गवर्नमेंट बिल्डिंग्स होती है ना, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स, ठीक है, तो गवर्नमेंट बिल्डिंग्स पर जो पेंट होता है वो येलोइश पेंट होता है, तो कुछ समय बाद वो येलोइश जो पेंट होता है वो ब्लैक होने लगता है, ठीक है। क्यों, क्यों, उसका रीजन आपको यहाँ पता चलेगा। देखो एटमॉस्फेयर में क्या होता है, हाइड्रोजन सल्फाइड, और वो जो गवर्नमेंट बिल्डिंग्स पे जो पेंट होता है ना, वो येलो कलर का जो पेंट रहता है, ठीक है, उसमें होता है लेड आयन, ठीक है, लेड आयन।
तो ये लेड आयन सल्फाइड आयन, जो हाइड्रोजन सल्फाइड है ना एटमॉस्फेयर में, उसके साथ रिएक्ट करके क्या बनाता है, लेड सल्फाइड, जो कि क्या होता है, ब्लैक, ठीक है। इसीलिए वो जो येलो कलर का पेंट होता है ना, कुछ समय बाद वो ब्लैक होने लगता है, ठीक है। अच्छा, बस वही चीज यहाँ पर भी है, समझो। यहाँ पर हमारे पास क्या था, सल्फाइड आयन, ठीक है, सल्फाइड आयन था, ठीक है। अब सल्फाइड आयन को, sulphide ion in the presence of lead ion, एक सेकेंड, ये कहाँ से आता है, ये आता है लेड एसीटेट से, लेड एसीटेट से, ठीक है। जब हम इसमें लेड एसीटेट ऐड करते हैं इसी सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट में, तो आपको ब्लैक कलर मिल जाता है, ठीक है। तो समझो यहाँ पर ब्लैक, ब्लैक, एक सेकंड, तो ब्लैक कलर आपका क्या इंडिकेट कर रहा है कि वहाँ पर आपके पास उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में सल्फर था, ठीक है। और, और, और नाइट्रोप्रूसाइड आयन, नाइट्रोप्रूसाइड आयन के प्रेजेंस में अगर आप नाइट्रोप्रूसाइड ऐड करोगे इसी, आ, ये क्या बोलते हैं सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट में, तो सल्फाइड आयन आपको वॉयलेट कलर इंडिकेट करेगा, ठीक है, वॉयलेट कलर का हो जाएगा, ठीक है। तो ब्लैक और वॉयलेट आपको क्या देगा, आपको, अ, क्या इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पर सल्फर प्रेजेंट था, ठीक है, ब्लैक वॉयलेट सल्फर का इंडिकेशन है, ठीक है। यहाँ देखो आपके पास क्या था, Prussian blue indicates nitrogen, black violet indicates sulphur, ठीक है। आगे देखते हैं और देखो हेलोजन, हेलोजन देखो जब ऑर्गेनिक कंपाउंड में हेलोजन है और आपको हेलोजन का पता लगाना है, डिटेक्ट करना है, ठीक है, तो आपको कार्बन, नाइट्रोजन, सल्फर इसको पहले ही हटाना पड़ेगा, नहीं तो, नहीं तो अगर आपने नहीं हटाया ना तो कार्बन, नाइट्रोजन, सल्फर ये इस टेस्ट में दिक्कत प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, दिक्कत करेंगे, ठीक है। तो समझना इस बात को। तो इसलिए हम क्या करते हैं, ये जो सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट रहता है इसको कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड के साथ बॉयल करते हैं, ठीक है, ठीक है। क्यों, टू रिमूव, ठीक है, तो ये देखो ये लिखा भी है, है ना, to remove, to remove nitrogen, sulphur and ये, अ, क्या था अपने पास, नाइट्रोजन, सल्फर, फास्फोरस, ठीक है, ठीक है, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, अपने पास ये क्या था यहाँ पर, नाइट्रोजन, हाँ ठीक है, ठीक, तो हाँ आगे रखो ना, हाँ ये ठीक है, तो इसको हमें रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है, ठीक, चलो रिमूव कर दिया हमने। अब, अब, अब समझना, वहाँ पर आपके पास जो क्लोराइड आयन है, अगर क्लोराइड आयन है, ठीक है, तो क्लोराइड आयन नाइट्रिक एसिड के प्रेजेंस में, नाइट्रिक एसिड, ये sorry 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 silver nitrate, silver nitrate के साथ, सिल्वर नाइट्रेट के साथ ये क्या देगा, सिल्वर क्लोराइड, ठीक है। समझो यहाँ पर आपने क्या किया, आपने बाकी एलिमेंट्स को रिमूव किया वहाँ से, ठीक है, कार्बन हाइड्रोजन को छोड़कर, ठीक है। तो अब आपके पास जो सोडियम फ्यूजन एक्सट्रैक्ट है, आपने उसमें क्या किया, सिल्वर नाइट्रेट डाल दिया, सिल्वर नाइट्रेट, ठीक है। सिल्वर नाइट्रेट में सिल्वर आयन है, सिल्वर आयन क्या करेगा, हेलोजन के आयन से रिएक्ट करेगा। अगर क्लोराइड आयन है तो क्या बनाएगा, सिल्वर क्लोराइड, ब्रोमाइड है तो सिल्वर ब्रोमाइड, आयोडाइड है तो सिल्वर आयोडाइड बनाएगा, ठीक है, बनाएगा। सिल्वर आयोडाइड कैसा होता है, वाइट पीपीटी, ठीक है, लिखा भी हुआ है वाइट पीपीटी, ठीक है। और सिल्वर ब्रोमाइड, सिल्वर आयोडाइड, ये सब क्या होते हैं, येलो कलर के होते हैं, ठीक है। अब, अब इसके बाद क्या होगा, समझो आपको पीपीटी तो मिल गया है, लेकिन एक और कंफर्मेशन आपको चाहिए, ठीक है, समझो। तो अब आप क्या करोगे, इनको अमोनियम हाइड्रोक्साइड में डिसॉल्व करो, अमोनियम हाइड्रोक्साइड में डिसॉल्व करो, ठीक है। तो सिल्वर क्लोराइड तो रेडली सॉल्युबल होगा, ठीक है, सिल्वर क्लोराइड रेडली सॉल्युबल होगा, हाँ ये लिखा है, रेडली सॉल्युबल होगा, लेकिन सिल्वर ब्रोमाइड स्पेरिंगली सॉल्युबल होगा और सिल्वर आयोडाइड तो सॉल्युबल ही नहीं होगा, ठीक है। तो आपको एक तो पीपीटी के कलर से आइडिया हो जाएगा कि यहाँ पर कौन सा हैलाइड है, ठीक है। फिर आप इसको और अच्छे से कंफर्म करने के लिए अमोनियम हाइड्रोक्साइड में डाल दो, ठीक है, वहाँ से आपको पता चलेगा सॉल्युबिलिटी के बेसिस पे। जो रेडली सॉल्युबल होगा वो, वो क्या डिनोट करेगा कि क्लोराइड आयन था वहाँ पर, क्लोरीन था वहाँ पर, ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड में क्लोरीन था। अगर स्पेरिंगली सॉल्युबल है तो it denotes the presence of bromine, अगर इनसॉल्युबल है तो it denotes the presence of iodine, ठीक है, इन दैट ऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है। तो सब कुछ क्या कर रहे हैं हम लोग, देखो बेसिकली हम लोग किए क्या, ऑर्गेनिक कंपाउंड था उसको हम लोगों ने सोडियम के साथ भयंकर तरीके से हीट कर डाला, ठीक है। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड के सारे एलिमेंट्स क्या हो गए, छिन्न भिन्न हो गए, अलग अलग हो गए, ठीक है। कुछ और ये सोडियम के साथ अपने रेस्पेक्टिव कंपाउंड बना लिए, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद आप क्या कर रहे हो, उसमें अलग अलग एलिमेंट को डिटेक्ट कर रहे हो, ठीक है। अच्छा चलो, एक और है अपने पास फॉस्फोरस, ठीक है, फॉस्फोरस को भी देख लेते हैं। अच्छा एक चीज निकल गया, हाँ चलो वो भी बताता हूँ अभी, ठीक है। समझना यहाँ पर होता क्या है, यहाँ पर फॉस्फोरस को पहले एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से हम ट्रीट करते हैं, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पर क्या बनता है, सोडियम फॉस्फेट, ठीक है, सोडियम फॉस्फेट। सोडियम फॉस्फेट को फिर हम क्या करते हैं, नाइट्रिक एसिड से ट्रीट करते हैं, फिर हमारे पास क्या बन गया, फॉस्फोरिक एसिड। बस बस रुक जाओ, हमने क्या किया, फॉस्फोरस को ऑक्सीडाइज किया, ठीक है, आ, ये आ, सोडियम परऑक्साइड से। तो सोडियम परऑक्साइड से ऑक्सीडाइज करने पर वो क्या बनाया, सोडियम फॉस्फेट। सोडियम फॉस्फेट को फिर नाइट्रिक एसिड से ट्रीट करने पर आपके पास क्या बन गया, फॉस्फोरिक एसिड बन गया। बस बस रुको अभी। फिर आपने क्या किया, एक बड़ा ही हैवी कंपाउंड है, ठीक है, एक बड़ा ही हैवी कंपाउंड है समझो, ठीक है, अमोनियम मोलिब्डेट।
ठीक है, अमोनियम मोलिब्डेट, अमोनियम मोलिब्डेट से ट्रीट करेंगे इन एसिडिक मीडियम तो आपके पास अमोनियम फॉस्फोमोलिब्डेट आ गया, ठीक है, अमोनियम फॉस्फोमोलिब्डेट, और इसका कलर होता है येलो, ठीक है, इसका कलर होता है येलो, ठीक है। तो yellow colour indicates, yellow colour क्या बता रहा है, it indicates the presence of phosphorus. Question देखो ऐसे ही आता है, रिएक्शंस वगैरह आपको नहीं पूछेगा कि ये रिएक्शन लिख के दिखाओ, वो रिएक्शन लिख के दिखाओ, ये सब नहीं पूछेगा आपको। आपको जनरली यहाँ पर क्वेश्चन कैसे बनते हैं, ये कलर आ गया तो कौ-, कौन सा, अ, ये कम, अ, कौन सा एलिमेंट, अ, अ, ये डिटेक्ट होगा, ठीक है, तो ये सब चीज़ें पूछा जाता है, ठीक है। इससे डायरेक्ट क्वेश्चन आया भी है, ठीक। चलो और आगे देखते हैं, और एक और है अपने पास, वो यहाँ नहीं है, चलो मैं बता देता हूँ, ठीक है, अलग से भी बता देता हूँ। हम्म, यहाँ पर, हाँ चलो यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है, समझो यहाँ पर एक चीज़ नोट करने वाली है, क्वेश्चन के फॉर्म में दे देता हूँ यार, चलो क्वेश्चन के फॉर्म में दे देता हूँ, ठीक है। क्या हाइड्रेजिन, क्या हाइड्रो, हाइड्रेजिन लसाइन टेस्ट देगा? लसाइन टेस्ट देगा? नहीं देगा। क्यों? क्योंकि ऑर्गेनिक कंपाउंड नहीं हुआ ना, कार्बन नहीं है ना इसमें, कार्बन नहीं होगा तो ये साइनाइड कैसे बनेगा? बात समझ रहे हो, साइनाइड कैसे बनेगा? सिमिलरली डाइएजो कंपाउंड भी ये टेस्ट नहीं देते, बात समझे, डाइएजो कंपाउंड भी ये टेस्ट नहीं देते हैं, ठीक है। तो ये एक्सेप्शंस है, आपको ध्यान रखना है, ये एक्सेप्शंस, ठीक है। अच्छा एक सेकंड, एक और चीज़ आप लोग को बता देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर, हाँ यहाँ पर ये वाली चीज़ है, ठीक है, ये वाली चीज़ मिस हो गई थी, बताता हूँ। देखो अगर आपके पास नाइट्रोजन और सल्फर दोनों प्रेजेंट है ऑर्गेनिक कंपाउंड में, नाइट्रोजन और सल्फर दोनों प्रेजेंट हैं, ठीक है, तो होगा क्या, जब आप sodium extract, sodium fusion extract बनाओगे ना, ठीक है, तो आपके पास NaSCN बनेगा, ठीक है, NaSCN, यहां पर एनायन क्या है, SCN minus, ठीक है, ये आपके पास एनायन है। अब यही अनायन, यही अनायन, ध्यान दो, फेरिक आयन से, फेरिक आयन से जब ट्रीट करोगे तो आपके पास ब्लड रेड कलर का कॉम्प्लेक्स आता है, ब्लड रेड, खूनी लाल, ठीक है। तो एक्चुअल में इसको मैं लास्ट में बताने वाला था, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है इसलिए यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है, ब्लड रेड। तो ब्लड, एक सेकेंड, स्पेलिंग ही गलत हो गई यार, एक सेकेंड, ब्लड रेड, तो ब्लड रेड कलर का जो आपके पास कॉम्प्लेक्स बन रहा है, it denotes, it denotes the presence of sulphur and nitrogen both, ठीक है, सल्फर और नाइट्रोजन दोनों था, ठीक। अच्छा, अब इसी को जब आप एक्सेस सोडियम से ट्रीट करोगे, एक्सेस सोडियम से ट्रीट करोगे तो ये वापस से NaCN प्लस सोडियम सल्फाइड बना देगा, ठीक है, ठीक। तो NaCN और सोडियम सल्फाइड बना दिया तो फिर से ब्लैक और वाइट कलर का जो आपके पास टेस्ट आ रहा है वो देगा, ठीक है, और ये आपके पास, अ, ये, अ, प्रशियन ब्लू वाला टेस्ट देगा, ठीक है। चलो इतनी बातें हो गई, ठीक है। तो ये था आपका डिटेक्शन ऑफ एलिमेंट, ठीक है, ठीक है, डिटेक्शन। अब इसमें बस कार्बन और हाइड्रोजन का बचा है, उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो क्यूप्रिक ऑक्साइड क्या होता है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। क्यूप्रिक ऑक्साइड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ठीक है। तो होता यह है कि अगर आपके पास जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें कार्बन प्रेजेंट है, ठीक है, तो समझना कार्बन को जब आप क्यूप्रिक ऑक्साइड के साथ ट्रीट करोगे, ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसमें कार्बन है, आपने इसको क्या किया, क्यूप्रिक ऑक्साइड के साथ ट्रीट किया, ठीक। तो आपको ये चीज़ पता होगा कि हाइड्रोजन के नीचे जो एलिमेंट्स होते हैं रिएक्टिविटी सीरीज में, हाइड्रोजन के नीचे जो एलिमेंट्स होते हैं उनका ऑक्साइड ज़्यादा स्टेबल नहीं होता है, इसलिए हीट करने पर उनका ऑक्साइड डिकम्पोज हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ देखो क्यूप्रिक कॉपर का जो ऑक्साइड है ये डिकम्पोज हुआ और कार्बन के साथ ट्रीट करने पर इसने क्या बनाया, CO2, ठीक है। उसी तरीके से हाइड्रोजन के प्रेजेंस में ये क्या बना देगा, H2O बना देगा, ठीक। और हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि CO2 when passed through lime water it turns milky, ठीक है। तो आपके पास ये जो गैस बनी है, अगर आप इस गैस को लाइम वाटर, लाइम वाटर से पास कर दो तो क्या हो जाता है, उसका कलर मिल्की हो जाता है, मिल्की अपीयरेंस आता है, ठीक है। तो milky appearance confirms the presence of carbon, जो कि ऑर्गेनिक कंपाउंड में होता ही है, ठीक है। अच्छा, और जब आप, जब आप ये जो वेपर बने हैं, ठीक है, वेपर बने हैं, ठीक, अगर आप इसको एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट से पास करोगे, एनहाइड्रस, एनहाइड्रस मतलब जिसमें वाटर नहीं है, अगर आप उससे पास करोगे तो ये एनहाइड्रस कॉपर सल्फेट जो कि कलरलेस होता है, इसको ये हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट में कन्वर्ट कर देगा। और, और हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट जिसको हम नीला थोथा या ब्लू विट्रियोल भी बोलते हैं, ठीक है, ब्लू विट्रियोल, ठीक है, ब्लू विट्रियोल हिंदी में मतलब नीला थोथा। तो इसका कलर कैसा होता है? ब्लू कलर का होता है, ठीक है, ब्लू कलर, ठीक। तो देखो इस तरीके से हमने क्या किया, हमने अभी डिटेक्शन ऑफ एलिमेंट्स अपना कवर कर लिया है, ठीक है, हमने Purification कवर कर लिया, डिटेक्शन कम, डिटेक्शन कवर कर लिया। अब हम बात करेंगे क्वांटिटेटिव एनालिसिस की। देखो ये क्या था, क्वालिटेटिव एनालिसिस, ठीक है, इसमें हम एलिमेंट्स का डिटेक्शन देख रहे थे, ठीक है, देख लो अच्छे से।